Hello everyone, welcome to Jay Academy. एक बार सारे मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है फिर से Jay Academy के शानदार प्लेटफॉर्म पे। जल्दी से आ जाओ फटाफट, फिर स्टार्ट करेंगे क्लासेस को। जल्दी आ जाओ फटाफट, अटेंडेंस लगा दो। बैक टू बैक थक तो नहीं गए हो? है बच्चा पार्टी? थोड़ा सा मैंने आपको रेस्ट भी दे दिया आधे घंटे पैंतालीस मिनट का, है ना। मैंने कहा बच्चे थक गए होंगे, लगातार तीन क्लासें ली है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा रेस्ट चाहिए होता है। वैसे क्लासें मुझे लगता है कि सर को भी मैंने बोला है, मेरा खुद का भी है, आपको भी मैं बोलता हूँ, हमेशा हंसी मजाक के साथ रहो, वो चीज़ें बोरिंग नहीं होती और टायर्ड फील नहीं होता हमको। चीज़ें बदलती रहती हैं तो टायर्ड फील नहीं होता आप। क्लियर है बच्चा पार्टी? प्रज्ञा जी आ चुकी हैं। बेटा आप मॉर्निंग की क्लास में नहीं आए थे, थ्योरी वाली क्लास में? हेलो बेटा, ग्रुप्स में शेयर कर रहे हो, अपने स्टेटस पे लगा रहे हो सब चीज़ें? हैं बच्चा पार्टी लगा रहे हो? वंदना जी आपने कॉल क्यों किया बेटा? है वंदना बेटा, मैं क्लास में होऊंगा इसीलिए अटेंड नहीं कर पाया होगा, है ना, बाकी कोई इशू नहीं है। आ जाओ जल्दी से, बुलाओ बुलाओ अपने फ्रेंड्स वगैरह को, सबको बुला लो। शेयर करते हो नहीं करते हो, या फिर सब मेरी बातें सुनते हो कि हाँ सर सुनने में अच्छा लगता है, क्या बोलते रहो, हम सुनते रहते हैं सर, है क्या बात है, मेरे आने से पहले सारे काम कंप्लीट कर लिए, बहुत बढ़िया, मैंने भी सारे काम कंप्लीट कर लिए, अब सिर्फ आप और हम लोग रहेंगे, है ना। फेवरेट स्टूडेंट सारे प्रेजेंट हो जाओ, सारे के सारे, एक भी मिस नहीं होना चाहिए। फेवरेट का मतलब ही है कि डोंट मिस, नहीं तो सब मैसअप हो जाएगा, है ना बच्चा पार्टी। तो डेफिनेटली बेटा BSc NURSING की क्लासेस में हमने देखा Biotechnology and its Application, हमने मॉर्निंग में थ्योरी क्लास भी की थी, इसमें वन शॉट के अंदर चीज़ें समझी थी। जो बच्चे पहली बार आएंगे या फिर जो रिकॉर्डेड फॉर्म में क्लास को देखेंगे उनको मैं एक बार बता दूं कि इस सेम डायग्राम को, इस सेम रे चार्ट को हमने मॉर्निंग की क्लास में बहुत अच्छे तरीके से हर चीज़ एक्सप्लेन करके समझी थी। अगर आप पहली बार आए हैं डेफिनेटली तो इस सेगमेंट को देख के इसको स्लाइड में रखने का पर्पज यही है ताकि आप देख पाओगे जो हम पढ़ रहे हैं वो किससे रिलेट करते हुए हैं, कौन सी दो क्लासें हैं, क्योंकि जो रेगुलर बेसिस पे बच्चे हैं उनको तो पता होगी चीज़ें, लेकिन जब आप रिकॉर्डेड फॉर्म में चीज़ों को देखोगे तो हमेशा पर डे आपकी दो क्लासेस आ रही है एक सब्जेक्ट की, जिसमें आपका वन शॉट एक थ्योरी पोर्शन आ जाता है, जिसमें आपको इस रे टाइप टाइप में आपको एक ही स्लाइड पे हर चीज़ समझाई जाती है। ऐसा नहीं छोटा होता है, इसको काफ़ी जूम करके काफ़ी क्लियरिटी के साथ दिखाया जाता है। तो आप उस क्लास को जाके देखोगे तो आपको समझ में आएगी बेहतर चीज़ें। सेकंड चीज़ सेम ऐसा physics केमिस्ट्री में भी हो रहा है आपका सेम चीज़। अब आपको क्या करना है कि इस क्लास को करने के बाद में अब आप जंप कर जाओगे एमसीक्यू क्लास पे, जो कि अभी हमारी क्लास चल रही है जिसको आप देख रहे हो।
तो ये उन बच्चों के लिए इन्फॉर्मेशन थी जो नए बच्चे हैं। बाकी रेगुलर वाले बच्चों को पता है कि सर मॉर्निंग क्लास हम कर चुके हैं, इवनिंग क्लास में आपको हमको ये सारी चीज़ें का इस पे बेस्ड एमसीक्यू क्वेश्चन कराओगे जो एग्जाम में आ रखे होते हैं, ताकि हमको ये भी पता चले कि एग्जाम की अप्रोच कैसी होती है, हम जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आखिर उसका लेवल कैसा है, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर है? आ, सर एक बात बोलूं, R U S R U S H rush, जब लाइव क्लास करते हो तो अब आओ बच्चे होते हैं, मैं समझ बच्चे ज़्यादा होते हैं ये बोल रहे हो बेटा? आर यू एच एस जब लाइव करते हो तो बच्चे ज़्यादा होते हैं ना? हाँ देखो बेटा, बच्चों की डिमांड है ना, काउंसलिंग के लिए बहुत सारे बच्चे हैं, अभी वो खुद के लिए ये डिसाइड नहीं कर पा रहे कि मैं वापस तैयारी करूँ या फिर मैं काउंसलिंग करूँ, इसीलिए तो वहाँ पे बच्चे बहुत सारे होते हैं। मैं बच्चों को समझाता भी हूँ यही चीज़ कि जब तक नहीं मिलता कोई दिक्कत नहीं, ह्यूमन फिजियोलॉजी जैसे टॉपिक्स हैं, जैसे बायोटेक का टॉपिक हो गया, ये टॉपिक्स एग्जाम में आपके वहाँ पे भी हेल्प करेंगे, कौन से बिल्डिंग में हेल्प करते हैं बेटा ये। शबिस्ता जी गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग आ चुकी है बेटा, धीरे धीरे आ जाओ, सारे के सारे आ जाओ। और आपके जो गुड्डू जी हैं, हैं गुड्डू भैया, ये जो गुड्डू भैया हैं इन्होंने सुबह भी रेस जीत ली है, सुबह की क्लास में सबसे ज़्यादा कमेंट गुड्डू भैया ने किए हैं। प्रज्ञा जी आ चुकी, चलो तो चीज़ों को स्टार्ट करेंगे बेटा। ये सब चीज़ें हमने पढ़ी थी, अब इसको पढ़ने के बाद में हम आ जाते हैं इन सवालों पे, यानी अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन। क्वेश्चन से कौन से बिल्डिंग होगी हमारी, और थ्योरी पोर्शन हम कर ही चुके हैं, तो एक ओवरऑल डेवलपमेंट हम कर लेंगे हमारा इस सब्जेक्ट का। क्लियर है? बाकी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ों का डिस्कशन हम इस इन बिटवीन हम चैप्टर के एंड क्लासेस के करते रहेंगे। चलो अब आप लोग क्या करोगे, मुझे इनके आंसर्स लिख के बताओगे और वापस से, हाँ सॉरी फॉर लेट, चलो माफ किया, जाओ। <laughs> चलो तो मिस नहीं करनी बेटा चीजें बस, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इनको आंसर करोगे एंड डेफिनेटली फिर से वापस आपको कुछ चीजें याद आती है। कमेंट सेक्शन रुकना नहीं चाहिए, कमेंट सेक्शन बिल्कुल भी रुकना नहीं चाहिए। Who is the winner? Definitely Guddu भैया हमारे विनर है, यानी वंदना जी विनर है। डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में इन्होंने भर दिया था जबरदस्त। क्लियर है बच्चा पार्टी, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। सी आंसर आने लग गया बच्चों का, क्या बात है। सबसे पहले शबिस्ता जी, पूरा फोकस है मतलब, है ना। देखो आंसर क्या बोल रहा है हमारा कि what is what trigger activation of a protoxin to activate BT toxin of Bacillus thuringiensis in bollworm. यानी बॉलवर्म में बैसिलस थ्यूरेंजेसिस में जो टॉक्सिक बनता है उसको एक्टिवेट किया जाता है, निष्क्रिय से सक्रिय किया जाता है, किसके द्वारा, क्या होता है ऐसा? तो बेटा ऑप्शन है हमारे पास में body temperature, moist surface of midgut, यानी कि जो हमारी मध्यांत्र है उसकी जो नमी वाली सतह है उस वजह से, गट ऑफ अल्कलाइन यानी कि जो हमारी आंत है उसकी पीएच, उसकी क्षारीयता की वजह से, एंड स्टमक यानी पेट, आमाशय की पीएच की वजह से। तो किसकी वजह से, आंत या आमाशय? पहला सवाल तो यहीं गड़बड़ हो जाती है, आंत या आमाशय बच्चे भूल जाते हैं। जब हम चीज़ों को, ऐसी मिस्टेक कब होती है पता है आपको? जब हम बहुत टाइम से किसी टॉपिक के टच में हो। हाँ राहुल ठक्कर साहब सीधा जवाब दिया, क्या बात है बेटा, ध्यान रखना gut is a correct answer. ऐसे सवालों में गलती कब होती है? जब बहुत टाइम से हमने सब्जेक्ट नहीं पढ़ रखा, बहुत टाइम से हमने कोई टॉपिक नहीं पढ़ रखा, तो लगता है यार स्टमक था या इंटेस्टाइन थी, यार कीड़े में तो इंटेस्टाइन होती नहीं होगी ना, सीधा पेट ही होता होगा। ये सब चीज़ें उस वक्त आती है आप लोगों के दिमाग में, इसीलिए मैं बोलता हूँ हमेशा थोड़ा सा टाइम लगता है चीज़ें रिवाइज। अब एक घंटा पढ़ा, एक घंटे में पूरा बायोटेक्नोलॉजी की इंपॉर्टेंट चीज़ें रिवाइज, जिसने कमेंट सेक्शन देखा उसका भी रिवाइज। तो क्या चीज़ें, कई बार देखो सुबह की क्लास में भी आप देखो बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो मैंने डिस्कस नहीं की, लेकिन बच्चों ने कमेंट सेक्शन में डिस्कस की। तो ओवरऑल हर चीज़ हो जाती है, इसलिए मैं बोलता हूँ लाइव क्लास सबसे इंपॉर्टेंट होती है। इसको मिस करने का मतलब है आपने करीब करीब बेटा 10 से 12 क्वेश्चन छोड़ दिए हैं। क्लियर है? चलो <laughs> अरे बहुत हो गया, चलो आ जाओ। अब डिस्कस करते हैं, हम सवालों पे आ जाते हैं। कलर अपन कौन सा यूज करें भाई? पिंकी पिंकी कर लें, चलो पिंकी पिंकी कलर यूज कर लेते हैं। तो बेटा ये body temperature is not a correct answer, moist surface not a correct answer, acidic pH of stomach नहीं सर, स्टमक नहीं होता हमारा, हमारी गट यानी इंटेस्टाइन होती है। क्या होती है? इंटेस्टाइन होती है। इंटेस्टाइन मतलब आंत होती है। तो करेक्ट आंसर क्या है हमारे पास में? आंत की क्षारीय पीएच। क्या पीएच? क्षारीय। क्षारीय पीएच किसको बोलते हैं? जब हमारी पीएच जो है वो क्या होती है? ग्रेटर देन 7 होती है, तो पीएच क्या हो जाएगी हमारी? अब यहां देखो ये पीएच है, ये हमारी पीएच है, तो ये क्या होनी चाहिए? ग्रेटर देन 7 होनी चाहिए। तो क्या हो जाएगा हमारा? क्षारीय हो जाएगा। ये क्या होता है मैं आपको समझाता हूं। अपने पास में है ये कीड़ा, इस कीड़े ने खाई पत्ती, इस पत्ती में क्या है? इस पत्ती में ये बीटी कॉटन की पत्ती है। किसकी पत्ती है? बीटी कॉटन की पत्ती है। इस पत्ती के अंदर क्या है? वो प्रोटॉक्सिन है। क्या नाम है? प्रोटॉक्सिन। ये प्रोटॉक्सिन टॉक्सिन में कब चेंज होगा? ये प्रोटॉक्सिन टॉक्सिन में चेंज होगा जब इसको मिलेगी बेसिक पीएच, अल्कलाइन, क्षारीय पीएच। और ये क्षारीय पीएच कहाँ होती है? ये क्षारीय पीएच होती है कहाँ पे? गट ऑफ इंसेक्ट। तो जैसे ही उसकी गट में जाएगा तो नुकसान पहुंचेगा। हमको क्यों नहीं होता? क्योंकि हमारी गट, ह्यूमन की गट कैसी होती है बेटा? एसिडिक होती है, तो हमको नुकसान नहीं होता। तो यानी इसको इसीलिए बनाया गया है बैसिलस थुरिंजिएंसिस। क्लियर है? दो दिन में क्लास ही नहीं कर पाई, कुछ प्रॉब्लम थी। ओके, तभी मैं सोचूं बेटा काजल जी एब्सेंट कैसे हो, है ना? मैंने मिस किया था बहुत सारे बच्चों को, पूछो उनसे।
हाँ थोड़े दिनों में देखो बेटा, मैं चीज़ों को थोड़ा और अच्छा करने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग कितने बच, ऐसे बच्चे हैं जो मेंटी सेशन को जानते हैं? मेंटी सेशन को कौन कौन जानता है कि हाँ सर मेंटी नाम की कोई चीज़ होती है जहाँ पे क्वेश्चन और एमसीक्यू क्वेश्चन करते हैं, वहाँ मज़ा आता है कि नहीं आता है? खुद का नाम आता है, सब चीज़ें मज़ा आती है। उसकी बस थोड़ी तैयारी चल रही है कि मैं वो चीज़ें भी करूँ। डेफिनेटली हर आपके लिए बहुत बेहतरीन चीज़ें करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, बस उन सब चीज़ों को करने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है, बिकॉज ये सीधे सीधी बन जाती है। मेंटी में चीज़ें थोड़ी अडप्ट करनी पड़ती है, डालनी पड़ती है, तो उसमें थोड़ा सा प्रोसेस बढ़ जाता है बेटा। अच्छा टाइपिंग स्लो है, कोई दिक्कत नहीं, हर चीज़ इंप्रूव होगी बेटा। देखो लड़ने से यह चीज़ें मिलती है, टाइपिंग स्पीड बढ़ जाएगी, आपका दिमाग क्लिक करना शुरू करेगा, तेज स्पीड हो जाएगी उससे कि यार कौन सी फैक्ट लाइन है मैं फटाफट सोचूं, अच्छा हाँ ये वाली टाइप किया, और कौन सी कौन सी लाइन है फटाफट, उससे आपके स्पार्किंग होगी आपके दिमाग में। पहले हेल्थ बेटा बिल्कुल ध्यान रखो अपना। सॉरी बेटा मैं अटेंड नहीं कर पाया, क्लास में थोड़ा सा बिजी हूँ इसलिए, है ना। अभी आप दोबारा मेरे से बात करना, मैं कर लूंगा, है ना। ठीक है बच्चा पार्टी, व्हाट्सअप कॉल करना, क्योंकि जनरली क्या है ना कि जैसे मैं ऑफिस टाइम पे रहता हूँ तो फिर मैं ऑफिस का फ़ोन ऑफिस में रहेगा, तो यहाँ पे या तो मैम अटेंड कर लेगी, ठीक है, या फिर मैं अटेंड कर लेता हूँ। व्हाट्सअप एक्सेस मेरे पास में, ताकि मैं बच्चों से हमेशा कॉन्टैक्ट में रहूँ, तो वो आप मेरे को व्हाट्सअप कॉल कर लीजिएगा, ठीक है बच्चा पार्टी। तो इस क्लास को ओवर करने के बाद में व्हाट्सअप कॉल कर लीजिएगा मुझे। तो ये हमने देखा, क्लियर है। तो अब बेसिक नेचर से क्या होता है, वहां पे ये एक्टिवेट हो जाएगा, और एक्टिवेट होके होगा क्या, एक्टिवेट होके क्या हो जाएगा कि ये एक्टिवेट होने के बाद में ये पोर पैदा कर देगा, मतलब पोर बना देगा। कहां पे, पोर इन इंटेस्टाइन, और उससे क्या हो जाएगा, जो डेथ हो जाएगी इंसेक्ट की। क्लियर है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, फटाफट से आंसर करो इस क्लास के खत्म होने के जस्ट बाद में, ठीक है। अभी आप और मैं बात करेंगे तो बच्चे डिस्टर्ब हो जाएंगे सारे, बोलेंगे सर हमको भी बात करनी है, ग्रुप डिस्कशन किया जाए, ग्रुप पे बात करेंगे अपन, है ना। <laughs> ऐसा भी दिन आएगा, आप सारे लोग कॉलेज पहुंचो, हम बात करेंगे बेटा। चलो आ जाओ, इस क्वेश्चन का आंसर करो। सबसे पहले देखते हैं आंसर कौन करता है क्वेश्चन का, जल्दी आ जाओ फटाफट से। पहले तो शेयर करो जल्दी से। अपने आप लोग दोस्त नहीं है, हैं हैं बच्चा पार्टी, फ्रेंड्स लोग नहीं है आप लोगों के? देखो जैसे अभी मैं देख रहा हूँ सात से आठ बच्चे देख रहे हैं, तो सात से आठ बच्चों आप लोगों को एक एक दोस्त भी नहीं है, सबको शेयर करो ताकि क्लास में जितने ज़्यादा बच्चे होंगे ना उतना ज़्यादा मजा आएगा, क्योंकि वो भी आंसर करेंगे, आप भी आंसर करोगे, आपस में आप लड़ोगे, और उस लड़ने के चक्कर में क्या होगा, धीरे धीरे आप अपने आप को इवॉल्व करोगे, धीरे धीरे आप अपने आप को और बेस्ट करने की तरफ चले जाओगे। हाँ बी बी आंसर आ रहा है, देखते हैं बेटा। Which of the following is commonly used as a vector for the introducing a DNA fragment in a human lymphocyte? तो क्या बोला गया कि डीएनए वेक्टर के तौर पे किसे यूज किया जाता है अगर हमको डीएनए फ्रैगमेंट को लिम्फोसाइट के अंदर घुसाना है। क्या घुसाना? लिम्फोसाइट के अंदर घुसाना, ये पूछा गया। अरे बच्चा पार्टी, लिम्फोसाइट क्या है? Lymphocyte is a animal cell.
कौन सा मल है भाई ये? एनिमल सेल है। कौन सा मल? एनिमल। तो एनिमल सेल के बारे में बात करें, ये मल बोलते कोई और इधर चला गया, हिंदी मीडियम वालों सुधर जाओ, <laughs> आ जाओ। तो एनिमल सेल, तो एनिमल सेल में जब भी बेटा डीएनए को हम क्या करते हैं, डीएनए के एक फ्रेगमेंट को, पैसेंजर डीएनए को जब एनिमल सेल के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया जाता है तो ध्यान रखना ऑलवेज रेट्रोवायरस आता है। कौन आता है? रेट्रोवायरस आता है। तो यहां पे एनिमल सेल है हमारे पास दिख रही है, तो यहां पे काम कौन आएगा? रेट्रोवायरस आएगा। क्लियर है? तो retrovirus is the correct answer, पक्का पक्का। तो यानी आंसर क्या है? रेट्रोवायरस। ये बी किस किस का आंसर था? A is the correct answer बेटा। ओके शाबाश, I am your friend. अच्छा ये ठीक पॉलिटिक्स है, आपस में दोस्त बन गए हो कि सर देखो कंजूसों। <laughs> हाँ, एनिमल सेल जब भी यूज में हो बेटा तो ध्यान रखना हमेशा रेट्रोवायरस को एज अ पैसेंजर लेकर जाने के लिए उसको वेक्टर की तरह चूज किया जाता है रेट्रोवायरस को, ठीक है। तो रेट्रोवायरस जो है वो गाड़ी की तरह कब बिहेव करता है? जब जो डेस्टिनेशन है वो क्या होगा? एनिमल सेल होगी। क्लियर है? आंसर क्या है हमारे पास में? रेट्रोवायरस क्यों है? क्योंकि मैंने बोला जब हमारे पास में एनिमल सेल होगी, ये बात ध्यान रखना कॉन्सेप्ट। ये देखो अब हमारे पास में जब ये एनिमल सेल है तो क्या होगा, यहां पे ये रेट्रोवायरस एंट्री कर गया। एंट्री करके क्या करेगा? रेट्रोवायरस की एक और खासियत है, रेट्रो, रेट्रो मतलब उल्टा। उल्टा क्या करेगा? हमारे पास में होता है सेंट्रल डॉगमा। क्या होता है? सेंट्रल डॉगमा, केंद्रीय सिद्धांत, सेंट्रल डॉगमा। तो सेंट्रल डॉगमा करता क्या है भाई साहब? सेंट्रल डॉगमा सर ये बोलता है कि आपका जो डीएनए है उस डीएनए को दोबारा बदल दो, इसको बोलेंगे डीएनए रेप्लिकेशन। इस डीएनए को दोबारा ना बदल के इस डीएनए को आप एमआरएनए में बदल दो, इट्स कॉल्ड ट्रांसक्रिप्शन। और इस एमआरएनए को आप दोबारा बदल दो, कहां? प्रोटीन में, इट्स कॉल्ड ट्रांसलेशन, यानी अनुवादन। ये हो गया अनुलेखन, ये हो गया डीएनए प्रतिलिपिकरण। तो डीएनए प्रतिलिपिकरण डीएनए का डीएनए में, फिर यहां पे अनुलेखन और ये अनुवादन, ठीक है। अब ये तो सीधा सीधा काम था, लेकिन जब इसका उल्टा होना शुरू हो जाए, इसका उल्टा मतलब क्या? प्रोटीन से ये ना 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 ना, इसका उल्टा मतलब एमआरएनए किधर जाने लग जाए? डीएनए की तरफ। तो ये उल्टा जा रहा है, इसका मतलब रेट्रो। ऐसा वायरस करते हैं, एमआरएनए से वो डीएनए की तरफ जाना शुरू कर देते हैं। तो इस वक्त अब जो ये नया डीएनए बनेगा, इस वक्त जो ये नया डीएनए बनेगा, इस डीएनए को हम थोड़ा अलग नाम दे देते हैं। कोई बताएगा क्या नाम देते हैं इस डीएनए को? जल्दी से बताओ। इस डीएनए को नाम देते हैं सीडीएनए। क्या बोलते हैं? सीडीएनए। सीडीएनए क्यों बोलते हैं? सी का मतलब क्या है? कोई और बताएगा? सी का मतलब है कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। क्या नाम है इसका? Complementary DNA. तो कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए कौन बनाता है? कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए बनाता है हमारा रेट्रोवायरस। तो ये जो फंडा है, ये जो प्रोसेस है, वो कौन भाई साहब करते हैं? ये करते हैं रेट्रो कौन करते हैं? रेट्रोवायरस करते हैं। अब ध्यान रखना कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, तो बेटा जब अगर हमारे अंदर एमआरएनए से डीएनए बन गया, डीएनए अब एक जेनेटिक मटेरियल है, तो वो क्या करेगा, अब उसके हिसाब से वो क्या करना शुरू कर देगा, फंक्शन करना शुरू कर देगा, क्योंकि अब ये वाला प्रोटीन बनाएगा, तो ये जो ये वाला प्रोटीन बनाएगा तो मतलब ये नहीं बनेगा। यही चीज होती है जिससे वायरल डिजीज एचआईवी एड्स यही काम करना शुरू करता है, वो धीरे धीरे मारता है। हाँ, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, सेंट्रल डॉगमा किसने दिया था? फ्रांसिस क्रिक ने। शाबाश, बहुत बढ़िया बेटा। रोहित जी आ गए, क्या बात है। हेलो बेटा, हेलो, बी ऑप्शन करेक्ट, क्या बात है। ट्रांसलेशन, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, हाँ, complementary DNA made by retrovirus. Clear है, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया सारा का सारा? यही सेम चीजें हुई बेटा। तो अब क्या होगा, ये सारे फंडे होंगे, फिर रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन देखो उल्टा हो गया, अब यहाँ पे एक नया प्रोटीन बनेगा, नया डीएनए बना, और ये नया डीएनए फंक्शनल होगा, इसी से हमको क्या होगी, बीमारियां होगी। क्या होगी? बीमारियां होगी, बीमारियां, डिजीज कॉज होगा। क्लियर है? कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, शाबाश। अब आगे चलें, बताओ इसका आंसर क्या है। The first human hormone produced by recombinant DNA is, क्या है बताओ? पहला डीएनए रिकॉम्बिनेशन से बनने वाला हार्मोन कौन सा है? जल्दी बताओ। वैसे ये सवाल तो आप लोगों ने बताया था मेरे को, जल्दी बताओ कौन सा है? इंसुलिन, एस्ट्रोजन, थायरोक्सिन, प्रोजेस्ट्रॉन, कौन सा है बेटा? तो हमारा है इंसुलिन। कौन सा है? इंसुलिन। क्यों, कैसे बना, किसने बनाया, हमको पता है सर। किसने बनाया सर? एक अमेरिकन कंपनी थी सर। कौन थी? एक अमेरिकन। अच्छा कलर चूज करते हैं, पीला तो ऑलरेडी है ना, कौन कलर ले लें बेटा? अपन एक काम करते हैं, ये वाला कलर ले लेते हैं। तो अमेरिकन कंपनी, एक अमेरिकन कंपनी थी जिसका नाम था एली, तुम हो लीली, एली लिली कंपनी। तो उन्होंने बनाया था क्या? इंसुलिन। और उसी इंसुलिन का नाम क्या था बेटा? ह्यूमुलिन। तो उसी इंसुलिन का नाम क्या हो गया? ह्यूमुलिन। क्लियर है? तो इसके अंदर क्या थी, कौन कौन सी? सिर्फ ए और बी चेन, ऐसा है क्या? अरे सर ए नहीं, अल्फा करो सर इसको, अल्फा, अल्फा करें गरीबों, अल्फा। अच्छा एक एक चीज बताओ, ए और ये बी, अल्फा और ये बीटा, इनमें फर्क क्या है? आपको एक चीज बताता हूं। ए बी सी डी बेटा ये क्या है? ये हमारे अल्फाबेट्स हैं, इंग्लिश अल्फाबेट्स हैं, जबकि alpha beta gamma delta theta ये भी क्या है बेटा? ये भी आपके अल्फाबेट ही हैं, लेकिन ये ग्रीक अल्फाबेट है। कैसे है? ग्रीक अल्फाबेट है, ध्यान रखना। ये भी ए बी सी डी ही है बेटा, बट ये ग्रीक अल्फाबेट है, ध्यान रखना। अच्छा हाँ, एक और चीज बता दी, चलो कब बनाया था इसने?
1983 के अंदर। क्लियर है? ये सारी बातें क्लियर हुई। अब चलें आगे। अब देखो तो यानी कौन सा हार्मोन बना? इंसुलिन। किसने बनाया? अमेरिकन कंपनी एली लिली। हाँ शाबाश। एक्सरे भाई साहब भी आ चुके हैं, ये देखो। तो इन्होंने क्या किया, एक सिंथेटिक डीएनए बनाया, एक सिंथेटिक डीएनए बनाया, जिसको हम क्या बोलते हैं? रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्या बोलते हैं? रिकॉम्बिनेंट डीएनए। सबसे पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए किसने बनाया था, कोई बताएगा? मेरे हिसाब से शायद वो फादर ऑफ बायोटेक्नोलॉजी थे ना, ऐसा कुछ कुछ है, मुझे याद आ रहा है हल्का हल्का, बाकी मुझे याद नहीं है। कुछ कुछ सुबह सुबह बच्चे बोल रहे थे। सुनील प्रजापति जी हेलो बेटा, हेलो। अल्फा एक्स हेलो बेटा। बस इसी तरीके से आ जाओ, अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दो। कितने आ चुके हैं? बारह बच्चे हो आप लोगों के, एक एक दोस्त तो और होने चाहिए ना, सबको शेयर करो। हाँ this is a Greek language, शाबाश बेटा। ये डेड लैंग्वेज होती है इसलिए हम इसको यूज करते हैं। ये चीज मैंने आपको बताई थी बायोनॉमिकल सिस्टम के अंदर, या फिर हम बात करें जो साइंटिफिक नेम डिस्कवर करते हैं या फिर हम आईयूपीएसी नेम डिस्कवर करते हैं, वो हम ग्रीक लैंग्वेज से या लैटिन लैंग्वेज से उठाते हैं। क्यों? कौन बोया, क्या बात है। तो क्यों उठाते हैं? क्योंकि वो डेड होती है, अब उसमें चेंजेस नहीं कर सकते, इंग्लिश में चेंजेस कर सकते हैं। अच्छा नेट स्लो चल रहा है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा क्वालिटी को थोड़ा सा डाउन कर दो, थोड़ा सा, ताकि आप ऑप्शन देख पाओ बस, है ना, और मेरी बातें गौर से सुन पाओ। तो अब हमने क्या किया, लार्ज स्केल पे इसको फर्मेंट किया, मतलब एक बार हमने बना लिया, हमने ई कोलाई में क्या किया, इंसर्ट किया, इंसर्ट क्या किया, हमने एक वेक्टर के थ्रू एक पैसेंजर डीएनए डाला। वो डीएनए का काम क्या था, इंसुलिन हार्मोन को बनाना। वो हमने क्या किया, ई कोलाई में डाला, तो ई कोलाई में अब इंसुलिन हार्मोन बनने लग गया, लेकिन इसमें तो काम ही नहीं है इसका। तो हमने क्या किया, उस इंसुलिन को अलग कर लिया। अब हमने इस इंसुलिन को बड़े लेवल पे बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में बनाना शुरू किया और फिर उसको इंजेक्शन के रूप में देना शुरू किया, किसमें, इंसानों में। क्लियर है? तो ये पूरा हमने फंडा किया। अब आपको यहाँ दिख रहा है बेटा अलग अलग, एक दो तीन, सुबह बताया था मैंने, चाहे बेटा प्री मैच्योर हो चाहे मैच्योर हो, कितने डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं, तीन होते हैं। क्लियर है? पक्का पक्का। तो ये क्या है, ये पूरा हमारा क्या है, मैच्योर है। क्लियर? अब चलें आगे, क्वेश्चन नंबर चार, BT cotton is not, BT cotton क्या नहीं है, बीटी कॉटन क्या नहीं है बताओ जल्दी से। बीटी कॉटन हमारा क्या नहीं है? और genetically modified plant, BT cotton क्या जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट नहीं है क्या? है सर, झूठ बोल रहा है ये तो, गलत बात। इंसेक्ट रेजिस्टेंस, हाँ सर इंसेक्ट रेजिस्टेंस है, उसमें खाते इंसेक्ट मर जाता है बेचारा, क्यों? अल्कलाइन फॉस, अल्कलाइन पीएच की वजह से उससे उसके इंटेस्टाइन में क्या हो जाता है, छेद हो जाते हैं, पोर्स हो जाते हैं, अल्सर हो जाता है बेटा। पीसीआर के थ्रू ना, हाँ बेटा बिल्कुल पीसीआर, बिल्कुल सभी सर एकदम सही बात पकड़ी है, सुबह समझाया था मैंने बहुत अच्छे से, जया सर का मर्डर कर दिया था हमने उस चक्कर में, समझने के चक्कर में, है ना। <laughs> फादर ऑफ बायोटेक्नोलॉजी अल्फा एक्स में आपकी स्पेलिंग समझ नहीं पा रहा बेटा, आप शायद कॉल आर की बोल रहे हैं ना, अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद जितना मैं समझ पा रहा हूं। हाँ, नॉट ऑल पेस्टिसाइड, बिल्कुल बच्चे ने शाबाश, बहुत अच्छा आंसर दिया है। The bacterial gene express system, ना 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 बिल्कुल नहीं, अभिव्यक्ति थोड़ी कर रहा है ये बैठ के, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या है? ऑल वाली बात। पेस्टिसाइड के अगेंस्ट काम तो करता है बट सारे नहीं करता है, कुछ स्पेसिफिक होते हैं, ध्यान रखना। तो the correct answer is this, क्योंकि इन सब का फीचर क्या है, ये सब किसमें होते हैं, ये सब हमारे बीटी कॉटन में होते हैं, ये सब हमारे बीटी कॉटन में होते हैं, बट यही नहीं होता ओनली। क्लियर है? D is the correct answer. क्या बात है, डी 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 सब एकदम मतलब बराबर चल रहे हो, है ना, बहुत बढ़िया बेटा। हिंदी में भी टिक लगा लोगे ना, ऑप्शन सब में सेम ही है बेटा। अब ये रहा, अब ये बीटी कॉटन कहाँ काम में आ रहा था, ये हमारे काम में आ रहा था कहाँ पे बेटा, ये देखो, ये जो हरी हरी दिख रही है इसके अंदर छेद कर दिया, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, कॉटन बोरर, छेद कर दिया। तो इसको बचाने के लिए अब क्या कीड़ा आता है, हल्का सा ऊपर से खाता है और खा के अंदर क्या हो जाएगा, वो बीटी जीन वाला प्रोटीन चला जाएगा, उससे क्या हो जाएगा, उसकी जैसे इंटेस्टाइन में जाएगा, बेसिक नेचर में जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा, एक्टिवेट होकर वो कॉटन, जो कॉटन खाने वाला जो बोरर है वो मर जाएगा। क्लियर है? तो ये कॉटन हमको ऐसी पैदावार मिल जाएगी, बहुत बढ़िया। तो जितनी ज़्यादा अच्छी कॉटन होगी उतने बढ़िया गद्दे पे सोएंगे अपन, है ना। डी आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर है बेटा। अब देखो, C peptide of human insulin is, C peptide of human insulin कौन कौन है बताओ? बैसिलस थ्यूरान जैसे, सही है बेटा। तो सी पेप्टाइड किस में होती है भाई बताओ? सर सी, सी तो सर ए बी के बाद में आता है, इतना पीछे थर्ड पोजीशन पे हम क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकंड पोजीशन ही अच्छी है, और वो किसकी होगी, मैच्योर की होगी। तो सी किसमें होता है बेटा, इमेच्योर में होता है या प्री मैच्योर बोल ले अपन। तो अब देखो, a part of a mature insulin, ना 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 ना, responsible for the formation of disulphide bridge, sir इसमें तो होता ही नहीं, तभी तो फर्क नहीं पड़ा था। सोचो प्री मैच्योर में भी तीन थे, मैच्योर में भी तीन थे, तभी तो फर्क नहीं पड़ा बेटा। तो this is not remove during maturation of a pro insulin to insulin, pro insulin to insulin, हाँ बात तो सही हो रही है, बात तो। ज्योतिका राय जी हेलो बेटा, वेलकम वेलकम। हाँ pro insulin to mature insulin में हट जाता है, शाबाश, C is the correct option, बिल्कुल। हाँ वंदना जी एकदम सही आंसर, क्वेश्चन भी टिक किया है, फाइव का सी करेक्ट बेटा जी। A is not a correct answer बेटा, C is a correct answer. Clear है बच्चा पार्टी? हाँ प्री मैच्योर से मैच्योर में, बहुत सही, क्योंकि वहां से हटता है। आप कैसे हटता है इसे समझाओ एक बार, ये देखो, this is our pro insulin बेटा, this is our pro insulin. तो अब यहां पे ये है ए, कलर चेंज करें, पिंक पिंक रख लेते हैं, दिस इज ए, थोड़ा सा और, ओके, ये हमारा क्या है बेटा ए, और ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ये क्या है, बी।
और ये ब्लैक वाला दिख रहा है, ये क्या है बेटा? सी। तो सी हट गया, देखो सी हट गया, कहां पे हट गया? ये है हमारा प्रो इंसुलिन, को है प्रो इंसुलिन। और यहां देखो इस इंसुलिन, ये हमारा इंसुलिन बेटा मैच्योर इंसुलिन है, इसमें क्या हो गया? ये सी हट गया। तो सी हट गया तो डाइसल्फाइड बॉन्ड पे तो कोई फर्क पड़ा नहीं बेटा, तीन के तीन है। क्लियर है? क्यों बेटा क्या हो गया? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ इमोजी तो मेरे को समझ में आए, ये पीछे तीन वाले रोने वाले इमोजी मेरे को बिल्कुल समझ में नहीं आया है। हैं? देखो कद्दू जैसा मुंह अच्छा लगता है, टिंडे जैसा नहीं लगता है। सर स्पीड थोड़ी बढ़ा दीजिए, स्पीड बढ़ाएं पक्का पक्का? चलो स्पीड बढ़ा देते थोड़ी। चलिए अब हमने बात की बेटा प्रो इंसुलिन के अंदर क्या है बेटा आपके, ध्यान रखना प्रो इंसुलिन में आपकी पेप्टाइड बॉन्ड सी भी है और उसमें डाइसल्फाइड बॉन्ड नहीं है, एक है और एक नहीं है, ये बात ध्यान रखना बेटा। जैसे यहां देखो ये आपका ये वाला हिस्सा क्या है आपकी बी चेन, ये वाला हिस्सा क्या है बेटा आपकी ए चेन। तो यहां एक बॉन्ड, यहां दो बॉन्ड और यहां तीन बॉन्ड। अब आपसे पूछ ले कोई एक अच्छा सवाल और कि पेप्टाइड चेन ए के अंदर कितने डाइसल्फाइड बॉन्ड है, तो एक, बी के अंदर कितने हैं, पेप्टाइड चेन बी में कितने हैं, तो जीरो, और ए और बी दोनों को मिला के कितने हैं, between peptide chain A and B कितने हैं बेटा, तो दो, एक तो अकेला ए पे ही है और दो दोनों के बीच में। ये सवाल और आ सकता है, थोड़े से अच्छे सवाल है बेटा, थोड़े अंदर घुस के एकदम बाहर से दिखे हुए हम सोचते अरे यार एक बार डायग्राम देख के जाता ना तो कंफ्यूजन नहीं होता। तो ये आउच वाले मोमेंट है, ये ध्यान रखना। क्लियर है? तो ये बातें आप ध्यान रखे होगे। बहुत इजी सवाल है बेटा, बहुत बेसिक, एकदम हमारे सामने रहते हैं बट हम इन सवालों को देख नहीं पाते। क्लियर है सर? हंसना एंड रोना दोनों साथ में, मिक्स फीलिंग हो गई है क्या? है बच्चा पार्टी? देव यादव जी आ चुके हैं, क्या बात है बच्चा पार्टी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। रेगुलर बेसिस पे रहो, मजा आएगा। रेगुलर बेसिस पे पढ़ने का अलग ही मजा है बेटा, चीजों को समझ समझ से जब हम चलते हैं ना तो मजा आता है। आगे देखो, अब प्रोटॉक्सिन इज, प्रोटॉक्सिन कौन कौन है भाई? प्रोटॉक्सिन क्या था? टॉक्सिन से पहले वाला, यानी इनएक्टिव टॉक्सिन है, ठीक है। करना चाहिए, कभी कभी करना चाहिए। रोना बहुत जरूरी बेटा, रोना इज ए फीलिंग, और इंसान में हर फीलिंग का होना बहुत जरूरी है। रोना भी चाहिए, उससे जब आपकी बॉडी में डोपामिन रिलीज होता है ना तो आपकी बॉडी एकदम रिलैक्स कर जाती है, काम हो जाती है। रोना चाहिए कभी कभी, वो भी जरूरत हो तो ही है ना। वो भी फोन करके रोगे सर आज मेरा मूड हो रहा है रोने का, जूते पड़ेंगे नहीं तो। क्लियर है बच्चा पार्टी? अब देखो प्रोटॉक्सिन, प्रोटॉक्सिन का मतलब क्या? ऐसा जहर, ऐसा पॉइजन जो पहले इमेच्योर हो, जो पहले इमेच्योर हो, यानी कि हम बोले बना नहीं है ढंग से, पूरा पूरा नहीं बना है, ठीक है। तो यानी प्रिमिटिव टॉक्सिन, प्रिमिटिव का मतलब तो पुराना होता है, प्रिमिटिव का मतलब पुराना होता है। नहीं सर, ओल्ड थोड़ी होता है वो तो, ओल्ड प्रिमिटिव तो सेल होती है, प्रोकैरियोट हमारी। ना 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 ना, पुराने जहर का क्या करेंगे, पुरानी दारू वो तो स्ट्रांग भी होती है, पुराने जहर का क्या करेंगे, कोई मतलब नहीं है सर। पुराने तो दवाइयां भी नहीं लेते अपन, पुराना जहर तो पी लेने कोई मरेगा ही नहीं, चूहे भी नहीं मरेंगे, तो, तो खराब चीज है, तो छोड़ो इसको। डीनेचर्ड टॉक्सिन मतलब क्या, ऐसा टॉक्सिन जो खराब हो चुका है उसको थोड़ी ना बोलते हैं प्रो, प्रो प्रो मतलब पहले। टॉक्सिन प्रोड्यूस्ड बाय प्रोटोजोआ, ना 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 ना, प्रोटोजोआ से थोड़ी ना, तभी प्रो प्रो थोड़ी आ गया है कि प्रोटोजोआ से प्रो ले लिया हमने, ना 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 ना। सर अगर कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो तो कितना टाइम दें, कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो तो कितना टाइम दें। अब कंफ्यूजन का लेवल होता है बेटा, जैसे अब यहाँ पे मान लो कोई बच्चा नया आया है जिसने नहीं पढ़ा, बस वो तुक्का लगा रहा है, तो वो तुक्का क्या लगाएगा, प्रिमिटिव से प्रो हो सकता है, नहीं नहीं ये तो नहीं हो सकता। कलर चेंज करता हूँ ताकि आप समझ पाओगे कि जो बच्चा मान लो नया आया है तो वो कैसे सोचेगा, उसके लिए भी ये कंफ्यूज, ये, ये अलग अलग कंफ्यूजन का अलग अलग लेवल है। प्रिमिटिव से प्रो हो सकता है, डीनेचुरल टॉक्सिन नहीं नहीं नहीं, नहीं ये तो नहीं होगा यार। Toxin produce by protozoa pro, हाँ ये हो सकता है, ये हो सकता है पक्का पक्का, यहीं से आया, और तो कुछ लग ही नहीं रहा, उतना प्री आएगा, वहाँ प्री टॉक्सिन हो सकता था, ये प्रो, यही जो आंसर। क्या एक्चुअल एग्जैक्ट में यही आंसर है क्या? नहीं, बट उस वक्त बच्चे की मेंटालिटी में ये चल रहा होता है। तो ये क्या है, ये उस वक्त उसके लिए कंफ्यूजिंग है। तो ये कंफ्यूजिंग क्यों है, क्योंकि उसने इस चैप्टर को पढ़ा जरूर था बट बहुत टाइम पहले, भूली बिसरी यादें हैं। तो ध्यान रखना कंफ्यूजन में बेटा मैक्सिमम चांसेस होते हैं हमारे नेगेटिव करने के, ठीक है। तो आप कोशिश ये रखो नंबर ऑफ रिवीजन बढ़ाओ बस। मैं कभी ये सजेशन नहीं करता कि आप चार्ट जाओ सब्जेक्ट को, आप जब रिवीजन बढ़ाओगे ना सब्जेक्ट अपने आप चार्ट जाएगा बेटा, ध्यान रखना। बट आप नंबर ऑफ रिवीजन बढ़ाओ, ठीक है। हाँ जैसे मेरे को अभी सुनील जी बोले सर आप स्पीड बढ़ाओ, हम रिवीजन बढ़ा लेंगे बट आप स्पीड तो बढ़ाओ। चलो स्पीड बढ़ाते हैं थोड़ी, क्लियर है। बाकी बेटा हमेशा कोशिश करो विद इन वन मिनट के अंदर सवाल हो जाना चाहिए। अगर आपके कंफ्यूजिंग वाले सवाल है ना उनके लिए एक मिनट, बाकी तो इन सवालों के लिए बेटा मुझे लगता है पंद्रह सेकंड बहुत है, फिफ्टीन सेकंड्स इनफ, ठीक है। बैक्टीरिया प्रोटॉक्सिन्स नहीं बेटा, ना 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 ना, बैक्टीरिया वाला नहीं बेटा, ध्यान रखना, इनएक्टिव टॉक्सिन्स को बोलते हैं। अभी जैसे हमारे बीटी कॉटन के अंदर निकला था ना, बीटी कॉटन में, तो वो क्या था बेटा, वो प्रोटॉक्सिन था। जैसे ही उस बीटी कॉटन के टॉक्सिन को, ये प्रोटॉक्सिन था, इस प्रोटॉक्सिन को क्या मिली, बेसिक पीएच मिली, क्या मिली, बेसिक या अल्कलाइन पीएच मिली, तो क्या हो गया ये, ये ओनली टॉक्सिन में चेंज हो गया। किसमें चेंज हो गया, ओनली टॉक्सिन में। तो प्रोटॉक्सिन कन्वर्ट इन टॉक्सिन, तो ये क्या हो गया, प्रीमैच्योर या इमेच्योर टॉक्सिन कन्वर्ट हो जा रहा है एक्टिव या फिर इनएक्टिव टॉक्सिन का एक्टिव टॉक्सिन में चेंज होना। क्लियर है।
कोई दिक्कत नहीं बेटा, आप बीमार थे कोई इशू नहीं है, आप इस चैप्टर को वापस जाके देख सकते हैं, सुबह मैंने क्लास ली इसकी, ठीक है, कोई इशू नहीं है। काजल जी डीमोटिवेट नहीं होना बच्चा पार्टी। आप देखो गोल्डन राइस इज अ, बिरयानी किस किस को पसंद है जल्दी बताओ, बिरयानी लवर कौन कौन है भाई? मेरे को तो बड़ी पसंद है। तो गोल्डन राइस, अब गोल्डन राइस में अगर बात करें बेटा, गोल्डन राइस का मतलब क्या होता है? क्या उसमें गोल्ड लगे होते हैं? नहीं। क्या वो गोल्डन के होते हैं? हाँ, गोल्डन कलर के होते हैं। तो a variety of a rice grown along a yellow river in China, yellow river in China, हाँ हो सकता है। ये उन बच्चों के लिए जिन्होंने पढ़ नहीं रखा, तुक्का मारने वाले बच्चे हैं ये। तो हमको पता है नहीं sir, long stored rice having yellow colour tent, अगर हम उसको इकट्ठा कर देंगे तो वो येलो हो जाएँगे क्या? गलत बात, झूठ बोल रहा है ये तो। A transgenic rice having gene of beta carotene, हाँ सर बिल्कुल, क्योंकि बीटा कैरोटीन का कलर येलो होता है सर, बीटा कैरोटीन का कलर येलो होता है और इस वजह से राइस का कलर भी येलो हो जाता है। ये करेक्ट आंसर है। तो करेक्ट आंसर इज सी, यानी कि एक ट्रांसजेनिक चावल जिसमें बीटा कैरोटीन के लिए जीन होते हैं तो उसका कलर येलो हो जाता है। Bacteria is not a insect बेटा, बैसिलस थुरिंजिएंसिस इज अ इंसेक्ट, ध्यान रखना। मैं समझ नहीं पा रहा, आप उसी के बारे में बात कर रहे थे ना? इस लेक्चर के बाद में मैं उस लेक्चर को देखूँगी। हाँ बेटा डेफिनेटली देख सकते हैं। क्लियर है? आप एक थोड़ा क्लियर कीजिएगा, मैं आपकी बात समझ जाऊं ताकि, है ना। विटामिन ए मोस्टली, विटामिन ए मोस्टली क्या बेटा, इसमें विटामिन ए, विटामिन ए, हाँ विटामिन ए, पर विटामिन ए की, विटामिन ए बेटा ये बनाता है, ये जो बीटा कैरोटीन है ना, इट्स फॉर्म, ये बनाएगा क्या? Vitamin A, beta carotene vitamin A को बनाएगा, ध्यान रखना। हाँ बीटा कैरोटीन, बिल्कुल बेटा, क्लियर है। तो करेक्ट आंसर इज सी। आगे चलें, ये देखो, ये पीले पीले, ये सफेद सफेद, पीले चावल याद आ रहा है? पीले चावल कब देते हैं? जब घरों में शादी होती है बेटा, ठीक है। तो कैसे होता है? तो देखो बेटा, यहाँ पे आपके पास में एक केमिकल है, वैसे तो एक आपके काम का नहीं है बट फिर भी मैं बता देता हूँ, ठीक है। आपका जो फोकस होना चाहिए वो यहाँ होना चाहिए, इस बीटा कैरोटीन पे। ये बीटा कैरोटीन जो है ना, यही क्या करता है, ये बीटा कैरोटीन का प्रोकर्सर, प्रीकर्सर, प्रीकर्सर मतलब क्या, जो पहले आता हो, जो पहले बनता हो। आई के लिए उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हाँ आई के लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों बेटा? क्योंकि कलर ब्लाइंडनेस होती है या फिर ब्लाइंडनेस होती है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, हमको विटामिन ए चाहिए होता है। क्यों चाहिए होता है विटामिन ए बेटा? क्योंकि हमारी आँखों के अंदर जो सेल्स होती है, नर्व सेल्स होती है, उनमें क्या होता है, कंपोजिशन चेंज होता है। आपने पढ़ा होगा, मैंने सुबह भी क्वेश्चन पूछा था बच्चों से, ये क्या आपने जब जाओगे नर्वस सिस्टम के अंदर आई पढ़ोगे तो वहां पे आपने देखा कि विटामिन ए का अल्डिहाइड फॉर्म होता है, रेटिनल, वो रेटिनॉल में चेंज हो जाता है। कब? जब उस पर नर्व इंपल्स आते हैं। तो रेटिनल से रेटिनॉल में चेंज होना, उसके लिए रेटिनल होना चाहिए ना। वो रेटिनल कब आएगा? विटामिन ए का ही दूसरा नाम क्या बेटा? रेटिनॉल है बेटा। तो वो कब आएगा? जब बीटा कैरोटीन होगा। तो खाओगे तब आएगा ना, इसीलिए।
क्लियर है? अब बहुत सारे लोग गाजर नहीं खाते तो चावल तो खाते हैं, तो चावल के थ्रू चला जाता है वो, ताकि बच्चों की आंखें कमजोर ना हो, इसीलिए, ठीक है। तो ये ध्यान रखना बेटा, alpha carotene and beta carotene, इसी वजह से बेटा देखो क्या होते हैं, ये पीले पीले होते हैं। क्लियर है? ये बात ध्यान रखना, बाकी आंखों के लिए इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सही बोला आपने। Crystal of a BT toxin produced by the some bacteria do not kill the bacteria themselves because, क्या बोला बेटा कि बीटी टॉक्सिन में, अब एक बच्ची बोल रही थी, वो शायद यही बोल रही थी, है ना, अगर मैं गलत नहीं हूं तो एक बार बताना बेटा, मैं कंफ्यूज हूं ना, आप क्या पूछना चाह रहे थे। अब देखो, crystal of a BT toxin produced by the some bacteria, मतलब क्या बोल रहा है ये कि कुछ बैक्टीरिया इसको बनाते हैं, लेकिन वो बैक्टीरिया को खुद को नहीं मारता है, वो बैक्टीरिया को खुद को नहीं मारता, वो कीड़े को मारता है, ठीक है। ऐसा क्यों है भाई? तो bacteria are resistance to the toxins, क्या बैक्टीरिया टॉक्सिन्स के लिए रेजिस्टेंस होता है? ना ना ना, टॉक्सिन जो है वो इमेच्योर होता है क्या? क्या टॉक्सिन इमेच्योर है? बताओ, इमेच्योर थोड़ी होता है टॉक्सिन। टॉक्सिन कौन सा बच्चा है जो मेच्योर इमेच्योर कर रहे हो सर आप? टॉक्सिन तो या तो एक्टिवेट होगा या इनएक्टिवेट होगा, तो टॉक्सिन इज इनएक्टिवेट, क्यों? इसलिए तो उसको प्रोटॉक्सिन बोलते हैं। तो टॉक्सिन क्या है? इनएक्टिवेट, तो answer is a C correct है। विष क्या होता है? निष्क्रिय होता है। तो सर ये सक्रिय कब होगा? सर जब ये किसी इंसेक्ट की गट में जाएगा, वहां जाके बेसिक पीएच के अंदर नहाएगा, तो बेसिक पीएच में नहाएगा तो फिर एक ही बार नहाएगा, फिर उसके पोर हो जाएंगे इंटेस्टाइन में और वो डेथ हो जाएगी उसकी। क्लियर है? ध्यान रखनी है बात, पक्का पक्का। हाँ, C is the correct answer, शाबाश बेटा। अब आगे चलें, ये देखो इसने जबरदस्ती खा लिया बीटी टॉक्सिन, इसकी इंटेस्टाइन में चला गया, देखो घुल के बेसिक पीएच थी, देखो टॉक्सिन ये जो है वो क्या है बेटा हमारा इनएक्टिव है, ये क्या है? इनएक्टिव है। अब जैसे लाल कलर दिख रहा है तो ये एक्टिव हो चुका है बेटा, क्या हो चुका? एक्टिव हो चुका है। अब एक्टिव होते बेटा देखो ये कहाँ पहुंच गए? शमशान घाट पहुंच गए। खाया ही क्यों था भाई? हमने हमारे लिए उगाया था ताकि हम इस पर आराम से सो पाए, इससे ऊन निकलेगी गद्दों पे तो हम सोएंगे आराम से। तू खा गया, खा गया तो हमने तेरे को सल्टा दिया, इसीलिए बीटी टॉक्सिन बनाया गया ताकि हमको अलग से कोई क्या नहीं छिड़कना पड़े, कुछ केमिकल ना छिड़कना पड़े, कोई केमिकल छिड़का तो चीजें टॉक्सिक हो जाएगी बेटा। इसलिए ध्यान रखना कि जो बीटी ब्रिंजल है, बीटी टमाटो है, उनका यूज हम ज्यादा नहीं करते, क्योंकि कहीं ना कहीं बेटा ये भी क्या है, थोड़े से इनमें पॉइजन है, वो इंपैक्ट करेंगे तो बॉडी रेजिस्ट हो जाएगी बेटा, ध्यान रखना। इसलिए हम जो है बीटी के जो प्लांट्स हैं, जो वो हम चाहे आपका ब्रिंजल हो, टमाटो हो, उनको ज़्यादा यूज़ नहीं करते। इसको हम उस एग्रीकल्चर लैंड पे काम में लेते हैं जहाँ पे हम कमर्शियल पर्पस पे चीज़ों को उगाते हैं। खुद के इडेबल चीज़ों के लिए हम बीटी को कभी यूज़ नहीं करते, ध्यान रखना। सर एक्टिव होने के बाद डेथ कर जाता है, हाँ एक्टिव हो जाएगा तो बेटा क्या कर देगा, ये इंटेस्टाइन के अंदर पोर कर देगा, छेद कर देगा, उससे इन्फ्लामेशन होगा, उसके ब्लड कैविटी, जो ब्लड जो है वो कैविटी में आ जाएगा और वो मर जाएगा। क्लियर है?
अब देखो, अब प्रोब, अब प्रोब, प्रोब को प्रोब ही बोलते हैं बेटा। A probe which is a molecule used to locate specific sequence in a mixture of a DNA और RNA molecule could be. यानी क्या बोला बेटा, एक जांच में डीएनए और आरएनए अणुओं के मिश्रण में एक विशिष्ट अनुक्रमों को पता लगाने के लिए उपयोग किए जाने वाला एक अणु है। कैसे पता लगाते हैं? डायरेक्ट लाइन ऑफ एनसीईआरटी में फिर भी गलत हो जाते कई बार। मैंने क्या बोला बेटा, ये क्वेश्चन क्यों गलत होते हैं आपके? क्योंकि कई बार हम उस टॉपिक के टच में नहीं होते काफी टाइम से। कॉन्सेप्ट पता है आपको बट काफी टाइम से टच नहीं है, इसलिए मैं बेसिक बेसिक क्वेश्चंस आपको बता रहा हूं बेटा। सर मैं पूछ रही थी प्रोटॉक्सिन इंसेक्ट निकालता है। बेटा प्रोटॉक्सिन इंसेक्ट नहीं निकालता, वो प्लांट के अंदर होता है। हमने प्लांट के अंदर पैदा करने के लिए जीन डाल दिए। जैसे आपका नींबू है, उसमें क्या होता है, सिट्रिक एसिड, तो वो कहां से आया? वो प्लांट ने खुद ने प्रोड्यूस किया ना। वैसे ही इस ये प्रोटॉक्सिन क्या है, ये भी प्रोटीन है बेटा। ये प्रोटीन कौन पैदा करेगा? प्लांट पैदा करेगा। कैसे पैदा करेगा? क्योंकि हमने उस जो कॉटन है उस कॉटन के अंदर जीन डाल दिया। कैसा? उस प्रोटीन को पैदा करने वाला। अब वो प्रोटीन तो पैदा हो गया, अब वो प्रोटीन क्या होगा बेटा? वो प्रोटीन एक्टिवेट कब होगा? जब उसको बेसिक नेचर मिलेगा। तो अगर एसिडिक नेचर वाले कोई कीड़े खाएंगे तो आराम से उस पेड़ को खा सकते हैं। लेकिन मान लो कोई कीड़ा आया, उसने पत्ती को खाना शुरू किया और पत्ती के अंदर क्या है, वो टॉक्सिन खाया उसने, और कीड़ा मान लो अंदर से एसिडिक है तो और खा सकता है, सारी पत्तियां खा जाए, क्योंकि उसको कोई नुकसान ही नहीं हो रहा, क्योंकि इनएक्टिव है, वहां भी इनएक्टिव है, अंदर भी इनएक्टिव है। लेकिन अगर कोई बेसिक नेचर का कीड़ा खा गया तो क्या हो जाएगा, वो अंदर जाती है एक्टिवेट हो जाएगा और वो कीड़ा मर जाएगा, तो ज्यादा खा नहीं पाएगा। इसीलिए बात समझ में आई, ये बात वो थी। क्लियर है बच्चा पार्टी? बेटा जी अभी क्लास करो, अभी कॉल करोगे तो मैं बात नहीं कर पाऊंगा आप लोगों से। आप मेरे को लाइव में बात कर सकते हैं, और अगर काउंसलिंग के रिगार्डिंग बात है तो काउंसलिंग वाले वीडियोस में बात करेंगे, अदरवाइज ये वीडियो एंड होने के बाद में बात कर पाऊंगा आप लोगों से, है ना। ठीक है बच्चा पार्टी। अब देखो अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर, तो यहाँ पे आंसर क्या जाएगा, क्या ये प्रोब क्या होता है, ये प्रोब हमारा क्या होता है? तो प्रोब क्या है बेटा हमारे पास में, प्रोब एक अणु है जहां से कुछ चीजें पता चलती है। अब मैं यहाँ चारों ऑप्शन पढ़ने से पहले एक बार आपको समझाने की कोशिश करता हूं तो आपको समझ में आएगा। ये है हमारे पास में डीएनए बेटा, और ये हमारे पास में मान लो डीएनए या आरएनए कोई भी है, डीएनए या आरएनए कोई भी है। तो होता क्या है, इस डीएनए में कोई स्पेसिफिक सेगमेंट है, मान लो यहां पे JAY SIR की क्लास चल रही है यहां पे, और बच्चों को बड़ा JAY SIR पसंद आ रहे हैं, तो अब क्या होगा, मान लो आप में से कोई एक बच्चा है जो JAY SIR का एकदम फेवरेट है, एकदम फेवरेट, बताओ किसका नाम लें, सारे फेवरेट है यार, मैं कंफ्यूज हो गया। मान लेते हैं सारे बच्चे आ गए, और इन सारे बच्चों को ना मैं ग्रुप में डाल दिया, मैंने क्या बोल दिया मैंने इन सारे बच्चों को, JAY SIR आर्मी, ठीक है। तो अब जो JAY SIR आर्मी वाले हैं ना, इस ये है JAY SIR आर्मी, तो अब क्या होगा, अब लोग मेरे को ट्रेस नहीं करेंगे, अब लोग आपको ट्रेस करेंगे, क्योंकि मैं तो कहीं मिल ही नहीं रहा। तो अब क्या होगा कि लोग देखेंगे जय सर की आर्मी कहां दिख रही है, अरे वहां दिख रही है, इसका मतलब जय सर भी वहीं होंगे। क्या बोला मैंने? जय सर की आर्मी वहां दिख रही है इसलिए जय सर भी वहीं होंगे। जय सर क्या है, डीएनए या आरएनए? जय सर की आर्मी कौन है? वो प्रोब, वो प्रोब। तो बेटा जैसा मैं हूं वैसे मेरे बच्चे होंगे ना, तो यानी मैं अगर डीएनए हूं तो वो प्रोब भी क्या होगा, डीएनए का ही टुकड़ा होगा। अगर मैं आरएनए तो वो आरएनए का भी टुकड़ा हो सकता है। तो बच्चे मेरे जैसे, मेरे बच्चे हैं तो मेरे जैसे होंगे। तो होगा क्या, अब मुझे नहीं पता, मैंने लोगों को नहीं पता कि जय सर कहाँ है, तो उन्होंने देखा जय सर की आर्मी कहाँ है, वहां है, पता चल गया उनको। कैसे पता चला? क्योंकि जय सर की आर्मी जय सर के बिना रह ही नहीं सकती। सेम चीज बेटा यहां हो रही है। अब क्या हो गया, जैसे ही आर्मी और जय सर मिले, क्या हो गया, ये डबल स्टैंडर्ड हो गया। तो इसका मतलब पहले सिंगल स्टैंडर्ड होना चाहिए। क्यों भाई? तभी तो हमारे बीच में बॉन्डिंग हो पाएगी। मेरे पास एक हाथ खाली होना चाहिए और आपके पास भी तो एक हाथ खाली होना चाहिए जिससे हम मिला पाए। तो ये हाथ से हाथ मिला लिया हमने बेटा। तो अब क्या होगा, ये जो आपको लाइनें दिख रही है ये क्या है, ये है बेटा वो हम रेडियो एक्टिव क्या करते हैं, उसमें नाइट्रोजन क्षार जो होते हैं ना, नाइट्रोजन बेस, वो रेडियो एक्टिव डाल देते हैं, उससे रेडिएशन निकलती है। तो पता रहता है कि भाई आर्मी वहां घूम रही है, देखो हमारी बॉडी में भी, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये पता चल गया। तो यानी अब मेरे को बात बताओ, अगर मेरे पास में टी है और आपकी मेरी आर्मी में किसी के पास में ए है तो हम हाथ जोड़ लेंगे। अगर मेरे पास में जी है, आप मेरे आर्मी में से किसी के पास सी है तो हम फिर से हाथ जोड़ लेंगे, मतलब हमने हाइड्रोजन बॉन्ड बना लिया। तो ऐसा क्या हो रहा है, कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए। क्या होना चाहिए, कॉम्प्लीमेंट्री। तो कंडीशन क्या थी, जय सर का भी एक हाथ खाली होना चाहिए और प्रोब का भी एक हाथ खाली होना चाहिए। दोनों या तो आरएनए आरएनए, डीएनए डीएनए होना चाहिए। तो प्रोब आरएनए भी हो सकता है, प्रोब डीएनए भी हो सकता है। तो ये प्रोब का कॉन्सेप्ट था बेटा। क्या होना चाहिए, एक तो एक रज्जु की होना। ये क्या करता है, पहचान करता है डीएनए के उस सेगमेंट की। तो यानी कि जय सर का एक पर्टिकुलर सेगमेंट होगा, डीएनए होगा ए टी जी सी, एक फिक्स ऑर्डर होगा, वहीं पे जाके क्या होगी, जय सर की आर्मी जुड़ जाएगी। बायोलॉजी तो और भी बच्चे और भी टीचर्स पढ़ाते होंगे, लेकिन वहां पे जाके नहीं जुड़ेंगे। क्यों? क्योंकि वहां सेगमेंट नहीं मिल पा रहा। तो इस तरीके से प्रोब क्या करता है, पहचान करता है। ये बेटा काम में आता है कहाँ पे, जब बच्चे गुम हो जाते हैं हॉस्पिटल्स में, जो डीएनए मैपिंग होती है, जो डीएनए टेस्टिंग होती है, वो इसी वजह ऐसे ही होती है, प्रोब से करते हैं बेटा। जो क्रिमिनल को पहचानते हैं वो इसीलिए पहचानते हैं। अलग अलग लोगों का सैंपल लेते हैं और उस क्रिमिनल का सैंपल उनके पास होता है, वो क्रिमिनल का सैंपल किसकी तरह बिहेव करता है, एज अ प्रोब की तरह बिहेव करता है। फिर वो टेस्ट करते हैं तो वो अपने आप जाके उस सैंपल से जाके चिपक जाएगा, तो समझ आएगा अच्छा यही है, इसी यही है जय सर का खूनी, इसी को पकड़ो, है ना, इस तरीके से बात समझ में आई। अब देखो अ सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए, बात हो रही है प्रोब के बारे में, प्रोब। तो a single standard RNA, a single standard DNA, either RNA और DNA can be single standard DNA but not the single standard RNA, not the single standard RNA. नहीं सर आपने बोला था डीएनए हो भी सकता है सर, आइदर आरएनए और डीएनए, बिल्कुल। अगर इनमें से टिक करेंगे दूसरा गलत हो जाएगा। तो यानी यहाँ पे अंडरस्टूड है कि ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है सिंगल स्टैंडर्ड।
क्लियर है? बात समझ में आई, कॉन्सेप्ट समझ में आया? तो प्रोब का कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? जेनेटिक्स में कई जगह बेटा प्रोब आता है, आप पढ़ोगे आगे मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स में आता है, बायोटेक में आता है, इंटरफेरेंस में आएगा, तो बच्चों को प्रोब समझ में नहीं आता। अब आई थिंक मुझे लगता है प्रोब का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। प्रोब का मतलब कुछ नहीं है, प्रोब का मतलब क्या है, जैसा मैं हूं वैसे ही आप, बट छोटा सेगमेंट होता है, तो हम आपस में बॉन्ड बना सकते हैं ना बेटा, तो बस उसी छोटे सेगमेंट को हम क्या बोलते हैं, प्रोब। मैं आपको एक बार और अच्छे समझाता हूं। ये डीएनए है ना बेटा, ठीक है, और इस डीएनए पे ये नाइट्रोजन क्षार दे दिए मैंने, ठीक है, और ये डीएनए की दूसरी स्ट्रैंड है, ये डीएनए का दूसरा रज्जुक है, और ये उस दूसरे रज्जु के सामने के स्ट्रैंड है। कोई दिक्कत? अब बेटा मैं वापस एक डीएनए बना रहा हूं, यही सेम ऐसा ही, ये एक पूरा प्रॉपर डीएनए हो गया, ठीक है, और ये जो बना रहा हूं ये है आपके Jay Sir, और अब जो है बनाऊंगा वो होंगे प्रोब। ये इतना सा पहचान लेगा कि Jay Sir कहाँ है, क्योंकि ये वहीं जाके जुड़ेगा जहां पे ये हिस्सा घूमता रहेगा इस पूरे बोर्ड में, क्योंकि इसका मतलब Jay Sir यही है। तो ये किसकी तरह बिहेव कर रहा है, ये प्रोब की तरह बिहेव कर रहा है, तो ये आगे पूरे डीएनए को बना देगा। बात समझ में आई? ओके बेटा, कोई दिक्कत नहीं बेटा, काजल जी कोई दिक्कत नहीं, क्लियर है? अब आगे चलें। अब देखो, the site of production of ADA in a body, ADA की प्रोडक्शन साइट क्या है भाई? एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम कहां बनेगा? Bone marrow, lymphocyte, blood plasma, monocyte. ध्यान रखना बेटा, यहां पे क्या पूछा गया, साइट ऑफ अ प्रोडक्शन, तो ध्यान रखना पहली बात तो ये क्या करता है, यानी शरीर में एडीए के उत्पादन की साइट क्या है, ये करता क्या है ये बेटा, एक तो ध्यान रखना प्रतिरक्षा तंत्र यानी इम्यूनो रिस्पॉन्स, इम्यूनिटी से रिलेटेड बीमारी कॉज करता है, तो ये इम्यूनिटी डिजीज कॉज करेगा। सेकंड चीज बेटा ध्यान रखोगे, एडीए की कमी हो जाएगी तो क्या बेटा क्या होगा, यहाँ पे बी लिम्फोसाइट जो है आपकी, कौन, बी लिम्फोसाइट, ये बी लिम्फोसाइट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि मेच्योर नहीं हो पाएगी, क्योंकि इसका काम है बी लिम्फोसाइट को मेच्योर करना, तो ये मेच्योर नहीं हो पाएगी, और जब मेच्योर नहीं होगी तो इनके नंबर कम हो जाएंगे, क्योंकि इमेच्योर वाली डेथ कर जाएगी बेटा, इमेच्योर वाली क्या हो जाएगी, डेथ कर जाएगी, इमेच्योर वाली तो डेथ कर गई। तो अब यानी कि इसमें क्या होता है, इंसान के अंदर बिल्कुल भी क्षमता नहीं होती क्या करने की, प्रतिरक्षा से लड़ने की, प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा होती नहीं है ताकि हम किसी पैथोजन, किसी रोगाणु से लड़ सकें, ये होती नहीं है, पूरी खत्म हो जाती है। तो ये चीज हमको को ध्यान रखनी है। अब उत्पादन की साइट कहाँ होती है, यहां, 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 कहां होती है बताओ, आंसर बताओ जल्दी से, फटाफट आंसर करो बच्चा पार्टी, साइट कहां होती है जल्दी बताओ। टेन का आंसर क्या है, ए, बोन मैरो, आंसर सही है, करेक्ट। तो बोन मैरो क्या है बेटा, इसकी करेक्ट साइट है, ध्यान रखना।
क्लियर है? अब देखो क्वेश्चन ग्यारहवा, use of bio resources by multinational companies and organization without authorizing for the concerned country about the, uh, and its people is called. यानी कि क्या बोल रहा है कि कोई बहुत बड़ी कंपनी, सर एक सर क्लास कितने बजे से स्टार्ट होती है? बेटा ये क्लास आपकी वैसे जनरली स्टार्ट होती है सवा छह बजे, यानी कि सिक्स फिफ्टीन पे बेटा, ठीक है। आपको रेगुलर बेसिस पर विजिट करेंगे, अगर आप व्हाट्सअप नंबर है आपके पास में तो आप मेरे को मैसेजेस कर दीजिए, आपको वहां पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, है ना। हर क्लास से पहले आपको नोटिफिकेशंस मिल जाते हैं बेटा कि ये क्लास आने वाली है, तो वो आपके लिए थोड़ा ईजी रहता है, क्योंकि आप बार बार आप भी यूट्यूब पे नहीं आते हो, कई बार हम क्या करते हैं नोटिफिकेशन क्लियर करते हैं तो सब क्लियर हो जाता है, ठीक है। इलेवन का डी, क्या बात है, बच्चों के आंसर्स आने लग गए हैं, शाबाश वंदना जी, बहुत बढ़िया बेटा। तो देखो अब हम क्या बोला गया यहाँ पे कि किसी संबंधित देश या किसी बड़ी प्राधिकरण संस्था द्वारा क्या होता है कि किसी कंट्री के लोगों को, किसी कंट्री के रिसोर्स को हम यूज कर लेते हैं और उसके बदले में कुछ पे नहीं करते या एक्स्ट्रा यूज करना शुरू कर देते हैं, तो वो चीज क्या कहलाएगी? बायोपायरेसी कहलाएगी। क्या कहलाएगी? बायोपायरेसी, ध्यान रखना, क्लियर है। इसको क्या कहेंगे? बायोपायरेसी कहेंगे। एक्स्ट्रा यूज करना या यूज करने के बदले कुछ ना देना, फाइनेंशियली कुछ सपोर्ट ना करना, क्या कहलाएगा? बायोपायरेसी कहलाएगा। अब यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज एक जगह होते हैं, बायो एक्सप्लोइटेशन पता है ज्यादा यूज करना, बायोडिग्रेडेशन पता है चीजों का खत्म होना, बायोपायरेसी मैंने बता दिया, बायो इंगरप्रिंट ये नहीं पता होता कि इनफिंगरमेंट क्या होता है, तो ये बात कर लेते हैं बेटा। ये देखो कॉपीराइट के बारे में इशू जो है उसको क्या बोलते हैं? इनफिंगरमेंट, यानी the use of production of copyright protected to material without the permission of copyright holder, यानी जिसने बनाया है उसकी परमिशन लिए बगैर ही आप चीजों को यूज कर रहे हो, it's called bio infringement. All subjects, हाँ बेटा ऑल सब्जेक्ट्स, बिल्कुल सारे सब्जेक्ट्स होते हैं बेटा, सारे सब्जेक्ट की क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, है ना। अभी केमिस्ट्री वाले सर का थोड़ा मैंने बताया था बच्चों को, जिन बच्चों को पता है कि उनका थोड़ा बेटा अभी एक्सीडेंट हो रखा है तो उनको बेड रेस्ट दी गई है, तो डेफिनेटली वो जल्दी शुरू करेंगे, अदरवाइज मैं फिर वापस स्टार्ट करूंगा बायो केमिस्ट्री, ठीक है। आपको पता है आपके JAY SIR सब पढ़ा लेते हैं, तो जब तक वो वापस रिकवर करते हैं डेफिनेटली मैं आपकी क्लास ले लूंगा, ताकि आप लोगों का लैग नहीं हो। कि मुझे पता है, मैं हमेशा आपको शुरू से पता है कि आपको लॉस नहीं होना चाहिए, आपकी प्रायोरिटीज क्या होनी चाहिए वो मुझे बेहतर पता है। उसके लिए अगर मुझे बेटा एक्स्ट्रा चीजें करनी पड़ी मैं डेफिनेटली करूंगा। क्लियर है बच्चा पार्टी? तो ये बायोपायरेसी हो गई। अब देखो maximum number of existing transgenic animal, तो कौन है भाई मैक्सिमम, कहां पे यूज करते हैं हम ज्यादा चीजों को? हाँ चावल चाय चोरी, हाँ ये बिल्कुल, अगर हमने पेटेंट बना लिया होता ना बेटा तो हम केस कर सकते थे बायोपायरेसी पे अमेरिका पे, बट क्या करें हमारे लोग जो बहुत सीधे शरीफ हैं, इंडिया के लोग बहुत सीधे शरीफ होते हैं।
मैं यूरोपियन कंट्रीज से बात कर रहा हूँ ना, वैसे इंडिया के लोग भी बहुत चंट होते हैं, लेकिन आपस आपस में अगर मैं कंपेयर करूँ बाहर से ना तो बहुत सीधे साधे होते हैं भाई, ध्यान रखना। चलो तो यहाँ पे मैक्सिमम यूज किस पे किया गया बेटा? माइस पे, ध्यान रखना। जितने भी एक्सपेरिमेंट किए गए हैं ट्रांसजेनिक एनिमल्स में, उसमें कौन है हमारे पास है? माइस, यानी कि चूहे पे। मैंने बताया था बेटा क्योंकि हमारा और इसका 95% डीएनए सिमिलर होता है और 95% एक्सपेरिमेंट में क्या होता है, हम माइस को यूज करते हैं ताकि जो भी इंटरेक्शन देखने को मिले वो एकदम करेक्ट देखने को मिले। तो ये सारी चीज़ें आपको पता ही, बस मैंने आपको डायग्राम के तौर पे बता दिया। यहाँ पे देखो हम ब्रेस्ट कैंसर यानी जो ट्यूमर सेल है उस ट्यूमर सेल की स्टडी कर रहे हैं चूहे पे, तो चूहा मर जाएगा, ठीक है। तो वो क्या रहा है? हाँ बिल्कुल सही बेटा, तो यही चीज़ें हम कर रहे हैं। अब देखो, which body of the government of India regulate the GM research and safety for the introducing GM organization of a policy services। अब जो लोग मान लो बायोटेक आती है उनको, उनके पास इक्विपमेंट्स हैं, काफी सोफिस्टिकेटेड और डेलिकेटेड इक्विपमेंट्स होते हैं बेटा, उनके पास हैं, तो वो क्या करते हैं, वो खुद कुछ भी बनाना शुरू करते हैं। जैसे मैंने बताया था बेटा, पेंडेमिक में हमारे पास न्यूज़ें आ रही थी कि जो पेंडेमिक में जो कोरोना वायरस है उसको वुहान लैब में बनाया गया है, इट्स बायो वेपन वगैरह वगैरह। तो ये सब चीज़ें नहीं हो तो इसके लिए क्या होते हैं, इतने सारे आंसर्स हो गए, कोई बात नहीं, हो जाते। कभी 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 क्या लैग होता है ना, तो उससे पता नहीं चलता, कोई दिक्कत नहीं बेटा। तो अब देखो, तो ये सब चीज़ें ना हो, यानी ह्यूमन रेस को कोई हार्मफुल चीज़ें ना हो, या फिर जिस ऑर्गेनिज्म पे एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं उसको हार्म ना हो, तो यहाँ पे कौन है कमेटी ऐसी जो उसका निगरानी रखती है? बायो सेफ्टी कम्युनिटी ना, इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर ये तो आईसीआर है ना, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी, हाँ this is the correct answer. Research committee of a genetic manipulation ना, हाँ बिल्कुल नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या हमारे पास में? सी। सुबह वंदना बच्ची ने इसका हिंदी में ट्रांसलेशन किया था, है ना बेटा, मेरे को अच्छे से याद है। क्लियर है? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अनुमोदन समिति, वैसे बच्ची ने इंजीनियरिंग का भी अभियांत्रिकी लिखा था, मुझे याद है। तो ये है क्या बेटा जीएमओ? तो क्या करता है ये? ये गुड सामानों के अंदर, डीएनए के अंदर, बायोसाइंस में, डिस्कवरी के अंदर, बायो इंजीनियरिंग के अंदर, जेनेटिक मॉडिफिकेशंस के अंदर, जीएमओ फ्री के अंदर, वैक्सीनेशन में, रिसर्च में, ऑर्गेनिक फूड्स में, प्लांट से किसी ऑर्गेनिज्म को सिलेक्शन में, इन सबको कंट्रोल कौन करता है? जीएमओ कंट्रोल करता है कि आप क्या करोगे क्या नहीं करोगे। क्लियर है? अब देखो 14 क्वेश्चन है हमारे पास में, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन क्या है भाई? अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन क्या है हमारे पास में? याद करो, पहली बात तो ये यूज कहां होती है? ये यूज होती है एम्फाइसीमा के अंदर। एम्फाइसीमा क्या है? एम्फाइसीमा बेटा एक ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर है। क्या है? एक ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर है।
ये एक ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर है, इसमें होता क्या है, इस डिसऑर्डर के अंदर जो हमारी एल्वियोलाई है, उस एल्वियोलाई की जो वॉल्स है वो वॉल क्या कर जाती है, वो वॉल डैमेज हो जाती है। क्या हो जाती है? डैमेज हो जाती है। तो इससे क्या होता है बेटा, जो O2 का ट्रांसपोर्टेशन है वो खत्म हो जाता है परमानेंटली। ये कैसी है बेटा, ये एक परमानेंट डिसऑर्डर है, ये एक परमानेंट डिसऑर्डर है। तो इस डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट के लिए या डायग्नोसिस के लिए हम क्या यूज करते हैं, अल्फा एंटीट्रिप्सिन को यूज करते हैं। तो ये अल्फा एंटीट्रिप्सिन क्या है, इट्स एंटी एसिड ना, एसिडिटी थोड़ी हो रखी है हमको, एंजाइम ना, it's use to treatment of arthritis ना, use to treat of emphysema, हाँ करेक्ट। तो इससे एम्फाइसीमा, एम्फाइसीमा बीमारी क्या होती है बेटा मैंने आपको बता दिया, इट्स अ ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर बेटा, ध्यान रखना, क्लियर है। जो अच्छा एक और चीज बेटा, जो लोग ज्यादा स्मोकिंग करते हैं, जो लोग सोचते हैं कि नहीं स्मोक करने से हम थोड़े कूल लगते हैं, चिल लगते हैं, ठीक है, धुआं धुआं उड़ाते हैं, तो वो क्या होता है, उनके खुद के धुएं उड़ जाते हैं बेटा, क्योंकि फिर गैस नहीं, सांस नहीं ले पाते, तो फिर खुद के ही धुएं उड़ जाते हैं, फिर वो खुद धुआं बन जाते हैं। तो बिल्कुल भी इन सब चीज़ों से दूर रहना चाहिए। ये होता है बेटा एम्फाइसीमा के अंदर। तो यहाँ पे देखो बेटा, ये क्या हो गया, एएटी का क्या है, एब्सेंस है, मतलब अल्फा एंटीट्रिप्सिन नहीं है, या अल्फा एंटीट्रिप्सिन है, इस वजह से क्या होता है, ये इन्फेक्शन को कम कर देता है, ध्यान रखना। तो ये ट्रीटमेंट में भी काम में आता है, क्योंकि एल्वोलाई के लेवल पे जाके हम बात कर रहे हैं बेटा, क्लियर है। आप देखो, choose the correct option regarding retrovirus. Retrovirus के रिगार्डिंग क्या सही है? An RNA virus can synthesize DNA during infection, ये तो मैंने आपको बताया, रेट्रोवायरस पूरा समझाया था डायग्राम बना के कि रेट्रोवायरस वो होता है जो एमआरएनए से क्या बनाता है, डीएनए बनाता है। कौन सा? कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। तो करेक्ट आंसर क्या है हमारे पास में कि इन्फेक्शन के दौरान आरएनए से क्या बन रहा है, डीएनए बन रहा है, यानी correct option is a first, बाकी ऑप्शन करेक्ट है ही नहीं। क्लियर है? ओके गुड गुड, शाबाश। यही सेम चीज हम देखिए, ये आपके एनसीईआरटी का डायग्राम है, जिसके अंदर क्या होता है, जो आपका रेट्रोवायरस है, जो आपका रेट्रोवायरस है वो क्या होगा, इन्फेक्ट करेगा सेल को, किसको, एनिमल सेल को। ये नोटेशन करवाया था बेटा मैंने, इसलिए उसको यूज करते हैं एज अ वेक्टर, ठीक है। एनिमल सेल में कहां जाके जुड़ जाएगा, सीधा उसके जीनोम में जाके जुड़ जाएगा, और जीनोम में जाके जब जुड़ेगा तो क्या करेगा, अब ये यहाँ पे एमआरएनए बनाएगा और एमआरएनए से जाके सीधा सीडीएनए बना देगा, और ये सीडीएनए फिर प्रोटीन फॉर्म करेगा, और ये प्रोटीन फिर बीमारी कॉज करेगा, और ये प्रोटीन डिसऑर्डर कॉज करेगा। क्लियर है? तो ये डिसऑर्डर कॉज करेगा। द फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ, उसका नाम क्या है भाई? सिंपल है सर ये तो, कौन है? रोजी। भाई डॉली कौन थी? ये तो शिप थी बेटा, क्या थी? भेड़ थी। जबकि रोजी क्या है? फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ है। क्लियर है? कैसे दिखाई देती है? देखो इतनी प्यारी सी दिखाई देती है ट्रांसजेनिक काउ, ये रोजी है बेटा। तो इसमें देखो क्या किया गया, इसमें माइक्रो इंजेक्शन के थ्रू इसको क्या किया, इसके एम्ब्रियो के अंदर ट्रांसप्लांट किए गए क्या, अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन। क्या इंट्रोड्यूस किया गया? अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन प्रोटीन, इसका प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए। क्लियर है? तो अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन की मात्रा बढ़ाई गई बेटा। क्लियर है? जीईए किसके लिए स्टैंड करता है? सिंपल है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। इस बार डायरेक्टली पूछ लिया गया था क्या फुल फॉर्म। पिछली बार ये पूछा था कि इन सब चीजों को कंट्रोल करने वाला कौन है, तो वो ये था। क्लियर है? सवाल वही था, बस पूछने की अप्रोच अलग हो गई थी। तो correct option is a C. Clear है बच्चा पार्टी? ये रहा हमारे पास जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी। ध्यान रखना कमेटी है बेटा, काउंसिल नहीं है। बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं काउंसिल में, तो काउंसिल नहीं है बेटा। The polio vaccine is tested on, polio vaccine किस पे टेस्ट की गई थी भाई? हमारे पास में घिर के कौन है? एक माइस, चूहा, जिस पर एक्सपेरिमेंट किए गए। तो माइस पे क्या किया गया? टेस्ट किया गया था। ध्यान रखना किस पे टेस्ट किया गया था? माइस पे ही टेस्ट किया गया था। ये हमारे पास में कौन बेटा? ये हमारे पास में स्टैक है जिन्होंने पोलियो वैक्सीन की डिस्कवरी की थी। ध्यान रखना इन्होंने सबसे पहले अपने खुद के अंदर एंड अपनी फैमिली के अंदर ये इनएक्टिवेटेड जो है वो पैथोजन को डाल दिया था, यानी इनएक्टिवेटेड जो वायरस है उसको डाल दिया गया था ताकि ये वैक्सीनेशन की तरह काम करे। इन्होंने अपने खुद के फैमिली पे यूज किया था बेटा, ध्यान रखना। तो ये उस वक्त उस वक्त के पेपर की कटिंग्स है बेटा, जब इन्होंने डिस्कवरी की थी किसकी, इस पोलियो वैक्सीन की। बहुत नाम कमाया था इन्होंने। ध्यान रखो यहाँ पे देखो मैंने लिखा भी है, चलो। Stark tested with experimental killed virus vaccine on himself and his family, कब? 1953 में। अ ईयर लेटर, एक साल बाद में 1.6 million children in Canada, Finland and the USA, the result were the announce by 12 अप्रैल 1955 में। The Salk inactivated polio vaccine was the licence on a same day. यानी इसको करीब करीब बेटा ढाई साल लग गए इस एक्सपेरिमेंट, इस वैक्सीन को लाइसेंस होने में। क्लियर है? हाँ बिल्कुल सही। Alpha lactalbumin 2.4 gram proteins per litre, बिल्कुल बेटा बहुत अच्छा, शाबाश। ट्रांसजेनिक एनिमल्स कौन कौन होते हैं बेटा? तो ट्रांसजेनिक एनिमल्स कौन कौन से हमारे? Animal whose DNA in manipulated in the process was express in extra foreign DNA. हाँ बिल्कुल, हम क्या करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल में, क्या करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल में? हमारे पास में ये क्या है, कोई एनिमल है, इस एनिमल में हमने क्या किया, कोई फॉरेन डीएनए, कोई फॉरेन डीएनए हमने क्या किया, इंट्रोड्यूस करा दिया। अब इस फॉरेन डीएनए का कुछ काम था, कुछ फंक्शन था, वो हमारे लिए अच्छा था, ये गुड फंक्शन था। इस गुड फंक्शन की वजह से हमने ये डीएनए इसमें डाल दिया। क्यों? क्योंकि ये एनिमल भी फिर क्या कर सके, वही गुड फंक्शन परफॉर्म कर सके।
वही गुड फंक्शन परफॉर्म कर सके बेटा, इसीलिए तो ये ऑर्गेनिज्म अब क्या बन गया, हमने छेड़छाड़ की इसके जीनोम के साथ में, तो ये बन गया GMO, genetically modified organism. Sir मेरे जो फ्रेंड्स हैं जेएलएन में वो सारे मेरे आ, से मेरे कांटेक्ट हैं, तो सब मैथ्स वाले हैं। ओके अच्छा, आपने मेरी उस वक्त की बात, इतना इतना लैग चल रहा है क्या वीडियो में, है बच्चा पार्टी? उस वक्त की बात का अभी जवाब आया, इतना लैग चल रहा है, हैं क्या बच्चा, है प्राची जी? चलो अच्छा लगा आपने मुझे रिस्पॉन्ड किया बेटा। India has variety of basmati rice. India में कितनी बासमती राइस की वैरायटी है कोई बताएगा? जिस जिसको बिरयानी पसंद है ये तो पता होना चाहिए भाई। ओके कोई दिक्कत नहीं बेटा, बट आई थिंक शायद उनके कोई नोन में बायोलॉजी वाला निकल जाए, क्या पता, कुछ भी हो सकता है, है ना। चलो तो अब देखो बासमती राइस के बारे में कि इंडिया में, इंडिया में पूछा गया जाना बेटा, यहाँ सवाल इंडिया का है। इंडिया में बासमती राइस की कितनी वैरायटी जो है और जिसको हम आज यूज करते हैं वो है बेटा 27। कितनी है? 27 जो है वो बासमती राइस की वैरायटी इंडिया में मौजूद है, ध्यान रखना। क्लियर है? पक्का पक्का? तो यहाँ पे बेटा हमने क्वेश्चन प्रैक्टिस पूरी कर ली है। ये देखो बासमती राइस के अलग अलग मैंने वैरायटीज रखी है, 27 तो मेरे पास भी अवेलेबल नहीं थी, तो मैंने जो थी वो मैंने आपके सामने रखी है। तो अलग अलग वैरायटी है बेटा ये, ठीक है, ध्यान रखना। जैसे इसका नाम है वीट सेला, इसका नाम गोल्डन सेला, स्टीम, यहाँ पे सुगंधा, सुगंधा गोल्डन सेला, सुगंधा व्हाइट सेला, यहाँ पे one five zero three white sella, one five zero nine, one five five zero nine steam, ये वैरायटीज है बेटा। है तो सारे बासमती, बट ये बासमती की क्या है, वैरायटी है। टोटल 27 वैरायटीज जो है वो इंडिया में देखने को मिलती है हमको बासमती की। क्लियर है? जैसे हमको पता है कि हमने देखा इंडिया के अंदर वीट की और इंडिया के अंदर जो हमारे पास में मैंगो है उनकी कितनी वैरायटी है। तो आपको पता है इंडिया में मैंने बताया था बेटा 1000 वैरायटी देखने को मिलती है मैंगो की। वीट की कितनी वैरायटी देखने को मिलती है कोई बताएगा? वीट की कितनी वैरायटी है और राइस की पूरे वर्ल्ड में बात करें तो ये दोनों मुझे डेटा आप बताओगे, मैंने पढ़ा रखी है बात। जब हमने पढ़ा था बायोडाइवर्सिटी तो वहां पे ये चीज मैंने बताई थी, याद करो, जल्दी बताओ। अभी कर देना बेटा, क्लास ओवर होने में आप अभी कर सकते हो, है ना। इसके आंसर बताओगे मेरे को, ठीक है बच्चा पार्टी। तो एक तरीके से क्लास हमारी ओवर हो चुकी है। आप जो नए बच्चे हैं उनके लिए है कि डेफिनेटली Jay Academy अब आपके ऐप पर भी है, आप वहां से Jay Academy से पढ़ सकते हैं, चाहे आपके पास में एंड्रॉइड हो, चाहे आपके पास में लैपटॉप हो, चाहे आपके पास में आईओएस डिवाइसेस हो, हर जगह पे आज आपके अवेलेबल है Jay Academy. तो इस बार आप तैयारी Jay Academy के साथ कर सकते हैं, क्योंकि Jay Academy पिछले आठ सालों से ऑफलाइन करियर में था, बहुत अल्टीमेट सिलेक्शंस दिए हैं उसने। अब Jay Academy ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आ चुका है आपके और आपके परिवार जनों के सपनों को पूरा करने के लिए। और हमेशा से मेरा एक मोटो रहा है कि सिलेक्शन का कोई शॉर्टकट नहीं होता बेटा, आपका हार्डवर्क ही आपको सेलेक्ट करवाएगा और कोई नहीं। आ, कोई बात नहीं बेटा, ओके, कोई दिक्कत नहीं बेटा, कोई इशू नहीं है, हो जाता है कभी कभी, समटाइम सर को भी हो जाते हैं। तो Jay Academy की जो अनुभवी टीम है, आप उनके लेक्चर जो है वो यूट्यूब पे देख सकते हैं। डेली बेसिस पे लाइव क्लासेस वगैरह होती है आपकी, एक्स्ट्रा कोई मटेरियल आपको पढ़ना नहीं है यहाँ पे, हर चीज़ आपको Jay Academy देगा। और अब आपके फ़ोन पे भी अवेलेबल है, BSc nursing, paramedic, pharmacy, ANM, GNM, lab assistant, इन सबसे रिलेटेड आपकी तैयारी यहाँ पे करवाई जाती है। सर जो संडे को टेस्ट था उसमें 78 आए हैं marks and you are very sad. Okay, देखो 78 मार्क्स आए बेटा आपके, कोई दिक्कत नहीं है। देखो मार्क्स का कम आना किसी भी कंपटीशन एग्जाम में, मैं आपसे बात करता हूँ, आपके मार्क्स कम आ गए तो अब उसको रोने से कोई फायदा नहीं है। आप क्या करो, उसको एनालिसिस करो कि उसने आपने गलतियां कहाँ की है, किस प्रकार की गलती की है, किस टाइप की गलती की है, उसको सुधारो। माना आपने 10 प्रकार की गलती की, एक बार में दसों गलतियों को नहीं सुधार पाओगे, लेकिन एक गलती को सुधार पाओगे ना। तो यानी कि आपको 10 टेस्ट और देने हैं। हर बार अपने आप को इवॉल्व करो, एक एक गलती को सुधारो। आपके एग्जाम में कितने क्वेश्चंस आते हैं, 100 क्वेश्चन, 200 क्वेश्चन, 200 एग्जाम दो, आप हर दिन छोड़ के एग्जाम दो। उससे क्या होगा, आप हर रोज अपनी गलतियों को सीखोगे और गलतियों से ही इंसान सीखता है। आपको यही चीजें करनी है, मैं हमेशा बोलता हूं आप लोगों को ये सारी चीजें। तो डरना नहीं है गलतियां करने से। एग्जाम दो, टेस्ट पेपर दो, अपसेट हो, लेकिन उस अपसेट को लेके बैठना नहीं है। उस अपसेट से हमको एनालिसिस करना शुरू करना है कि अब चीजों को हम और बेहतर करना है हमने को, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें बेटा, बहुत सारे बैचेस आप लोगों के लिए इनरोल कर रखे हैं। उम्मीद बैच, राजस्थान के लिए सारथी बैच, जो बैच आप लोगों के लिए फेवरेबल है, पराक्रम सफलता बैच यूपी वालों के लिए, बिहार के लिए संकल्प बैच है आपका, ठीक है, महाराष्ट्र के लिए संघर्ष बैच, झारखंड के लिए सक्षम, हरियाणा दंगल, पंजाब समर्थ, जो आप चाहते हैं। जैसे कुछ बच्चियां ऐसी है जो एमएनएस एग्जाम की तैयारी करना चाहती हैं, यानी आर्मी में जाना चाहती है, उनके लिए योद्धा बैच है। उत्तराखंड वालों के लिए ब्रह्मास्त्र है, जम्मू कश्मीर वालों के लिए जुनून बैच है। तो अलग अलग बच्चों के लिए अलग अलग बैचेस दे रखे हैं। क्या क्या कोर्सेज में अवेलेबल है बेटा। लाइव आपकी क्लासेस हैं तीनों सब्जेक्ट्स की, जिसमें वीडियो लेक्चर्स के साथ में पीडीएफ नोट्स है, इन ऐप आपको खुद को नोट्स बनाने भी है, साथ ही साथ चैप्टर वाइज टेस्ट हो जाएंगे आपके, वन शॉट वीडियोस हैं, डाउट सेशंस हैं, हर तरीके से आपको सारी चीजें आपको मिल जाएगी यहाँ पे। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में वीकली बेसिस पे टेस्ट है, 10 मॉडल पेपर्स एंड 15 पीवाईक्यू क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे ऐप के अंदर। सर एसएमएस कॉलेज बहुत अच्छी है, अच्छी नहीं बेटा बहुत अच्छी है डेफिनेटली। पुरानी कॉलेजेस है इंडिया में टॉप 25 पे आती है बेटा वो। टेस्ट आपके मोर देन 50 टेस्ट होंगे जिसमें सॉल्यूशंस होंगे। वीडियो को थोड़ा सा मैंने ट्रांसफॉर्म किया बेटा यहाँ पे। वीडियो में क्या है ना कि जनरली आपको जब सर वीडियो बनाएंगे तब आपके पास अवेलेबल होंगे, तो टेस्ट देने के बाद में हमको बेचैनी होती है सर हाथों हाथ आंसर मिल जाए, वो चीज मैंने इस बार रख दी है बेटा। तो डिले बिल्कुल भी नहीं होगा, ऑन द टेस्ट सबमिटिंग पे आपको आपका आंसर मिल जाएगा, आपको आपका सॉल्यूशंस मिल जाएगा। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में, और पेपर मैं खुद सेट कर रहा हूं। और ध्यान रखना बेटा, आपके पेपर्स में जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपके एग्जाम में आने वाले एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे। क्लियर है? हाँ, मुंह जो है वो टिंडे जैसा नहीं बनाना है, ऑलवेज बी हैप्पी, बिल्कुल, बिकॉज टिंडे जैसा मुंह बनाने से कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व होती है भाई, है ना?
चलो, तो डेफिनेटली जो पिछले परिणाम Jay Academy ने दिए हैं, सिर्फ दो महीने पढ़ा के, मैंने कोई ईयर लॉन्ग बैच नहीं लिया, ये बच्चों को पता है, सिर्फ दो महीने हमने पढ़ाया, यूट्यूब पे आए हुए अभी तीन महीने हो रहे हैं। उसमें हमने देखा कि एम ई, सॉरी, एम एस सी टी के अंदर महाराष्ट्र के अंदर सिक्सटी टू प्लस क्वेश्चन आए हैं, यूपी में फोर्टी एट क्वेश्चन, एम्स में फोर्टी फाइव, आर एच एस के अंदर सेवेंटी एट क्वेश्चन, यूके में सेवेंटी टू, बिहार में सिक्सटी फाइव, झारखंड में सिक्सटी एट। ये क्वेश्चन आपको देखने को मिले तब जब हमने सिर्फ एक से दो महीने बच्चों को पढ़ाया था ऑनलाइन। लेकिन जब हमको पूरा साल भर का टाइम मिलेगा, यानी दस से बारह महीने जब हमको मिलेंगे, तो हम बहुत अच्छे तरीके से बहुत बवाल मचा सकते हैं एग्जाम के अंदर। आप योद्धा बैच लीजिए बेटा, अगर आप एएफएमसी में जाना चाहते हैं तो, क्योंकि एएफएमसी की तैयारी करोगे तो आप उत्तराखंड का एग्जाम तो वैसे भी निकाल लोगे, तो आप एएफएमसी वाले बैच को ज्वाइन करना। हाँ डेफिनेटली बेटा। आ, अरे यार, don't make your mouth like टिंडा, always happy and don't be sad. बहुत मस्त बेटा, शानदार। मेरा फोकस क्या सिर्फ टिंडे पे चला गया था, मैंने इंग्लिश पे ध्यान ही नहीं दिया। क्लियर है? तो Jay Academy से बेटा आप अपने कोर्सेज को एनरोल कर सकते हो। एक मस्त कंपल्सरी चीज जो आप लोगों के लिए वो है Jay Academy का टेलीग्राम चैनल, इसको डेफिनेटली आपको ज्वाइन करना, बिकॉज यहाँ पे न्यूज़, नोटिफिकेशन, लेक्चर्स, इनकी सबकी पीडीएफ्स आपको वहाँ मिल जाती है। जैसे आप चेक कर सकते हो दो हज़ार तेईस के लिए nursing aptitude, GK, English reasoning, इन सब के नोट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो ऐसी ही सारी वीडियोस आपको वहाँ पे मिलती रहती है, ठीक है। व्हाट्सअप पर्सनली बेटा मैं आप लोगों से बात करता हूँ, eight six one nine eight five zero five three ये मेरे नंबर है जहाँ से आप मुझसे बात कर सकते हैं, Jay Sir को कॉल कर सकते हैं, ठीक है बच्चा पार्टी। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपके साथ डिस्कस की। कोर्स का प्राइस जो एक मेजर क्वेश्चन आता है बच्चों के लिए, वो आपके लिए सिर्फ मैंने रखा है triple nine rupees per day. तीन रुपए से भी कम है बेटा ये प्राइस, पर डे तीन रुपए से भी कम है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये आएगा करीब करीब टू पॉइंट फोर फाइव, तो यानी सिर्फ ढाई रुपए से भी कम है ये कोर्स की प्राइस। आप ईयर लॉन्ग पूरे साल में अपने फ़ोन में तीन हज़ार रुपये का रिचार्ज तक करवा लेते हैं, ठीक है। तो उससे मैंने वन थर्ड टाइम्स यानी तीन गुना कम मैंने रखा है प्राइस कोर्स का, जिसमें आपको पूरे साल भर टेस्ट पेपर्स, पीडीएफ्स, क्लासेस सब कुछ मिलेगा। क्लियर है? ध्यान रखना। हाँ ये जरूर है कि पीडीएफ आपको ऐप्स में मिलेंगे, और उसके पीछे भी रीजन है, जब आप खुद से नोट्स बनाओगे तो चीज़ें आपके यहाँ सेट होगी, और जब यहाँ सेट होगी तो एग्जाम में क्लिक करेगी। क्लियर है? तो ये बहुत सारी चीज़ें मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर ली है। अब और क्या चीज़ें रह गई बेटा आप मेरे को बता दो तो मैं आपको बता दूं। बाकी नंबर मैंने आपको दे ही रखे हैं, आप मुझे कॉल कर सकते हैं eight six one nine eight five zero five three two इस नंबर पे। ये आपके अपने Jay Sir के नंबर हैं। जैसे अभी वंदना जी कॉल करेंगी, इन्होंने कॉल किया था बट मैंने बात नहीं कर पाया, मैं अवेलेबल नहीं था, तो Jay Sir को कॉल करिए, डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम्स को हम सॉर्ट आउट करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे बेटा। क्लियर है? ओके ओके बेटा, ओके, मैं कॉल अटेंड करता हूँ। चलिए मिलते हैं बेटा नेक्स्ट वीडियोस में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए।